हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। अभी हम लोग सॉल्व करेंगे sample question paper class 10 का ईयर 2023-24 का। सब्जेक्ट है इंग्लिश और इसका कोड है 184। देखिए इसमें जो टाइम है ना वो 3 आवर्स का है। 3 आवर्स बहुत ज़्यादा होता है, इसमें आपको हड़बड़ाना नहीं है, बहुत ही इत्मीनान से और धीरे धीरे आपको सॉल्व करना है ताकि कोई गलती ना हो और पूरा नंबर आपको मिले। जो मैक्सिमम मार्क्स है वो 80 है। इसमें 3 सेक्शन हैं। पहला जो है ना रीडिंग है, फिर ग्रामर एंड राइटिंग है, फिर लिटरेचर है। आपको क्या करना है, एक एक सेक्शन को सॉल्व करते जाना है, एक सीक्वेंस को फॉलो करना है और हर सेक्शन में इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, उस इंस्ट्रक्शंस को पढ़ते हुए हमको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले रीडिंग स्किल्स को देखेंगे जो कि 20 मार्क्स का है। उसमें पहला जो है ना अनसीन पैसेज है जो कि 10 मार्क्स का है। तो अनसीन पैसेज को सबसे पहले हमको पढ़ना चाहिए और समझना चाहिए, उसके बाद हमको क्वेश्चंस को करना चाहिए। तो चलिए इसको पढ़ते हैं, समझते हैं, फिर देखते हैं कि क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करें, चाहे क्वेश्चन किसी भी टाइप का क्यों ना हो। तो इसका फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ते हैं कि as a high school student studying poetry can be a roller coaster ride. तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक हाई स्कूल स्टूडेंट के रूप में पोइट्री को पढ़ना, किसी पोएट के पोएम को पढ़ना एक रोलर कोस्टर राइड की तरह है, माने काफ़ी खट्टा मीठा अनुभव इसमें होता है। This journey is punctuated by moments of profound appreciation for simpler pieces and intermittent frustration with more complex works. तो ये जो पढ़ने का यात्रा है, इसमें हमको क्या-क्या अनुभव होता है, क्या-क्या एक्सपीरियंस होता है कि अगर हम सिंपल पीसेस को पढ़ते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हमको खुशी का अनुभव होता है, लेकिन बीच-बीच में हम फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं अगर हम कॉम्प्लेक्स वर्क्स को, माने जटिल जो पोएम है, कठिन पोएम है, उनको पढ़ते हैं। Let's be real here, some poems are just plain confusing and no amount of rereading seems to help decipher the intended meaning. अब यहाँ पे देखिए जो राइटर हैं वो बोल रहे हैं कि हकीकत में कुछ पोएम बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होते हैं, कितने भी बार इसको पढ़ें तो उनका जो मीनिंग है उसको आप डिकोड नहीं कर सकते। डिसेफर मतलब होता है किसी चीज़ को जानना जो कि समझ में ना आ रहा हो, यानी डिकोड करना। The puzzlement that results from such instances can be both vexing and demotivating. तो इस प्रकार का जो पजलमेंट होता है, मतलब समझ में ना आना है, इससे हमको क्या होता है, काफ़ी ज़्यादा डिमोटिवेशन होता है, निराशा होता है और थकान से भरा हुआ होता है। If solving a riddle is what was intended then playing sudoku is a better option. देखिए अब यहाँ पे क्या बोल रहा है कि अगर पहेली बुझाना ही उद्देश्य है तो इससे अच्छा आप सुडोकू खेल लो, न कि आप पोएम को पढ़ो और पढ़ पढ़ के आपको समझ में नहीं आएगा। उससे अच्छा है कि आप सुडोकू खेलते रहो। One is led to ponder if obscurity was the goal. इससे अच्छा है कि कोई आदमी पॉन्डर करे, माने लक्ष्य को हासिल करे ही मत।
अगर लक्ष्य न पाना ही उद्देश्य हो तो। मतलब इनका कहने का मतलब है कि पोएम का उद्देश्य ही है कि कोई उसको समझ ना पाए, उससे अच्छा वो घूमता रहे। तो देखिए इस प्रकार से हमको पढ़ के एक समरी बना लेना है। अब सेकेंड पैराग्राफ को पढ़ते हैं। Conversely some pieces resonate with the reader soul. लेकिन इसके उल्टा में देखिए कुछ पीसेस, कुछ पोएम ऐसे होते हैं जो पढ़ने वाले की आत्मा तक उतर जाते हैं। Stirring feelings of warmth, happiness and connection to the world. और उनके मन में किस किस प्रकार का अनुभव लाते हैं, जैसे कि कोई गर्मी का एहसास हो रहा हो, कोई खुशी आ रहा हो, या दुनिया से उनका जुड़ाव पैदा करते हैं। Often these compositions centre on themes that are universally understood such as love, nature or faith. इस प्रकार के जो राइटिंग्स होते हैं या पोएम्स होते हैं, इनके सेंटर में जो थीम होता है उसको सारी दुनिया समझता है। ये है प्यार, प्रकृति और विश्वास। Being able to actually understand what the poet is trying to say can feel like a little victory and is a welcome relief after grappling with more perplexing poetry. अगर आप पोएट जो कहना चाह रहे हैं उसको समझ जाते हैं तो आपके मन में एक जीत का एहसास होगा और आपको रिलीफ मिलेगा जब आप किसी जटिल पोइट्री को पढ़ते हैं जो कि आपको जकड़ के रखता है उसके बाद में। मतलब पोइट्री का समझ में आ जाना एक जीत से कम नहीं है, यहाँ पे राइटर ये बोलना चाहते हैं। अब थर्ड पैराग्राफ को पढ़ते हैं। Then there are poems that are emotionally charged, the ones that make the reader curl up in a ball and cry or jump up and down with joy. तो देखिए कुछ ऐसे पोएम होते हैं जो आपको इमोशनली चार्ज कर देते हैं, आपको भावनाओं में उत्तेजित कर देते हैं। इनमें से कुछ ऐसे होते हैं जो आपको एक बाल के रूप में मुड़ने पे मजबूर कर देते हैं और रोने पे मजबूर कर देते हैं। देखिए ये जो है ना एक फ्रेज है, या खुशी से आप उछलने कूदने लगते हैं। तो इसको अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है ना, तो ये समझिए कि कुछ पोयम से जो आपको एहसास होता है, जो भावना में उत्तेजना आता है, उसके लिए इसको यहाँ पे यूज किया गया है। One is left in awe of the poet's ability to convey emotion through words. और कुछ ऐसे होते हैं जो कि पोएट की एबिलिटी को दिखाते हैं कि वो किस प्रकार से भावनाओं को शब्दों के द्वारा व्यक्त करते हैं। Let's not forget the downright weird poems. यहाँ पे डाउन राइट वियर्ड पोएम्स का मतलब है ऐसे पोएम जो एकदम अनोखे होते हैं। These are the ones that defy categorization and leave the reader to their own devices in attempting to interpret meaning. तो ऐसे पोएम होते हैं जो किसी भी प्रकार के कैटेगराइजेशन में नहीं आते, किसी कैटेगरी को बिलोंग नहीं करते। ये रीडर के ऊपर होता है कि किस प्रकार से इनकी मीनिंग को समझते हैं। The author's use of figurative language and unconventional imagery can create a sense of bewilderment that is either intriguing or off-putting. तो देखिए यहाँ पे जो आथर होते हैं, जो पोएट होते हैं, वो इस प्रकार के चित्रात्मक भाषा का प्रयोग करते हैं, फिगरेटिव लैंग्वेज का प्रयोग करते हैं और गैर परंपरागत इमेजनरी यूज करते हैं, जिससे आपके मन में एक अनोखेपन का एहसास होने लगता है। या तो आप इसमें काफ़ी ज़्यादा इंट्रीग्यू होते हैं, मतलब इंटरेस्टेड हो जाते हैं, या आप इसको पसंद ही नहीं करते, चाहे आप इसको पसंद करें या ना पसंद करें। देखिए आगे क्या होता है, regardless the reader can appreciate the uniqueness of the work. चाहे आप पसंद करें या ना करें, आप इसकी यूनिकनेस को, इसके खासियत को आप अप्रिशिएट किए बिना नहीं रह सकते। माने आपको इसके खासियत को अप्रिशिएट करना ही होता है। अब फोर नंबर पैराग्राफ है, despite the wide range of emotions and reactions that come with studying poetry, it can be a rewarding pursuit. तो देखिए कोई भी प्रकार का आपका इमोशन रहे, चाहे आप खुश हो चाहे दुख हो, या आप कोई भी प्रकार का आपका रिएक्शन रहे, अगर आप पोइट्री को पढ़ते हैं और समझ जाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा रिवार्डिंग आपको महसूस होता है, काफ़ी ज़्यादा रिवार्डिंग आपको होता है। Not only does reading poetry allow one to appreciate the artistic beauty of the written word, but also enables one to develop crucial critical thinking and analytical skills. न केवल रीडिंग करने से पोइट्री को आपको आर्टिस्टिक जो ब्यूटी होता है, जो लिखने वाली की खूबसूरती होता है शब्दों के द्वारा, उसको आप समझ पाते हैं, बल्कि आपके अंदर में जटिल थिंकिंग, जटिल सोच भी पैदा होता है और आप चीज़ों को काफ़ी अच्छे से एनालिसिस भी करने लगते हैं। एनालिटिकल स्किल भी आपका डेवलप होता है। The process of unlocking a poem's meaning can feel like cracking a code or solving a puzzle, but the sense of accomplishment derived from mastering a challenging piece can be deeply gratifying. तो देखिए अगर आप पोएम के मीनिंग को समझ पाते हैं तो आपको ऐसा अनुभव होता है जैसे कि आपने किसी कोड को क्रैक कर दिया हो। आपके अंदर में एक गहरा संतुष्टि का एहसास होता है जैसे आपने कोई बहुत बड़ा कार्य को कर लिया हो। Finally, impressing an English teacher with a well analysed poem can be a source of pride and a validation. और आखिर में क्या होगा कि आपके इंग्लिश टीचर जो है ना काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो जाएंगे या हो जाएंगी अगर आपने किसी पोएम को अच्छे से एनालाइज किया हुआ हो। इससे क्या होगा, आपको एक प्राइड मिलेगा और पूरे के पूरे क्लास में एक वैलिडेशन मिलेगा। और फिफ्थ नंबर पैराग्राफ में देखिए, overall studying poetry is like a box of mixed chocolates, you never know what you are going to get, but whether it's complex, emotional, simple or just downright weird, there is always something to be gained from the experience. तो देखिए ओवरऑल क्या है, अगर आप पोइट्री को पढ़ते हैं तो आपका अनुभव बिल्कुल ऐसा है जैसे कि आप मिक्स्ड चॉकलेट्स को एंजॉय कर रहे हों। आप कभी नहीं जानेंगे कि आपको क्या मिलने वाला है। कभी-कभी जटिल हो सकता है, भावनात्मक हो सकता है, कभी-कभी सिंपल हो सकता है या कभी-कभी एकदम अनोखा हो सकता है, लेकिन हमेशा आपका एक्सपीरियंस में कुछ ना कुछ नया आपको मिलेगा।
So let's applaud all the poets out there for making us laugh, cry, scratch our heads and occasionally feel like a genius. तो चलिए शाबाशी दें उन सारे पोएट्स को जो हमको हंसाते हैं, रुलाते हैं, हमारे दिमाग को खुजाने के लिए मजबूर करते हैं और कभी-कभी हमको एक जीनियस की तरह एहसास दिलाते हैं। अब देखिए मोटा-मोटा हमने इसमें क्या समझा कि ये जो है ना पूरा का पूरा पैसेज है पोएट्स के ऊपर और पोएट्री के ऊपर है कि पोएट्री जो है ना किस प्रकार से पढ़ने वाले के ऊपर असर डालता है। अब इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है ना वो एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन है, चलिए इसको पढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि which of the following statements best describes the author's attitude towards studying poetry. तो इनमें से कौन से स्टेटमेंट जो है ना सबसे अच्छे से बताता है कि आथर का जो एटीट्यूड है, दृष्टिकोण है पोएट्री को पढ़ने को लेकर उनको। ये बोलता है finds poetry to be a frustrating and meaningless endeavour. तो हमने तो ऐसा नहीं पढ़ा कि आथर ऐसा बोल रहे हों कि जो पोएट्री को पढ़ना है वो फ्रस्ट्रेटिंग है, थकाने वाला है और उसका कोई मतलब नहीं है। तो ऑप्शन ए तो इनकरेक्ट होगा। बी देखते हैं, believes that the emotional roller coaster of studying poetry is not worth the effort. कि राइटर यहाँ पे ऐसा विश्वास कर रहे हैं कि जो ऊंच नीच होता है एहसास में पोइट्री को पढ़ने पर वो बेकार है। तो ऐसा भी हमने नहीं पढ़ा है कि राइटर ने ऐसा कुछ बोला हो, तो इसका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट होगा। सी देखते हैं, recognises the challenges of studying poetry but also acknowledges the rewards it offers. यही सही है कि यहाँ पे राइटर बोल रहे हैं कि पोइट्री को पढ़ना काफ़ी ज़्यादा चैलेंज से भरा हुआ होता है, लेकिन अगर आप पढ़ के उसको समझ जाते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा रिवार्ड का एहसास होता है, इसीलिए इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा। अब इसका डी ऑप्शन देखिए, feels the poetry is too obscure and abstract for the average person to appreciate. कि एक एवरेज पर्सन के लिए पोइट्री को फील करना काफ़ी ज़्यादा लक्ष्य से भटकने वाला है अप्रिशिएट करने के लिए, तो ऐसा भी यहाँ पे जो राइटर है ना वो नहीं बोल रहे हैं, इसीलिए इसका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट होगा। अब इसका क्वेश्चन नंबर टू देखिए, what is the tone of the writer in the given lines from paragraph one, rationalise your response in about forty words. तो इसमें जो राइटर का टोन है, जो लाइन पैराग्राफ वन से यहाँ पे उठा के क्वेश्चन में दिया हुआ है उसको हमको लिखना है और साथ ही साथ जिस टोन को हम लिखेंगे उसको रेशनलाइज करेंगे, उसमें कारण बताएंगे अपने रिस्पांस को लेकर फोर्टी वर्ड्स के लिमिट में। If solving a riddle is what was intended then playing Sudoku is a better option. One is led to ponder if obscurity was the goal. तो देखिए यहाँ पे जो राइटर बोल रहे हैं ना, उनका उद्देश्य ये है उन पोएट को लेकर जो पोएट जानबूझ के ऐसे वर्ड्स का यूज करते हैं, ऐसा पोएम लिखते हैं कि पढ़ने वाला जो है ना उसको कभी समझ ना पाए, चाहे जितना बार भी वो पढ़े, है ना। हमने अच्छे से समझा हुआ है पैराग्राफ वन में, आप चाहें तो वहाँ पे जा सकते हैं।
तो देखिए इसमें हमको टोन लिखना है कि ये व्यंग कर रहे हैं, व्यंग कर रहे हैं उन पोएट को जो जानबूझ के कठिन वर्ड्स को यूज करते हैं, कठिन पोएम लिखते हैं, या काफ़ी ज़्यादा ये गंभीर हैं, क्रिटिकल हैं, है ना, या तो सरकास्टिक हैं या क्रिटिकल हैं। क्रिटिकल क्यों हैं? क्योंकि ये चाहते हैं कि लोग जो है ना पोइट्री को एंजॉय करें, समझें, ना कि उसके मीनिंग को समझने के लिए घूमते रहें और कभी समझ ना पाएँ। तो यहाँ पे देखिए दो प्रकार का टोन आप लिख सकते हैं। एक लिख सकते हैं सरकास्टिक, मतलब व्यंग कर रहे हैं, ये अपनी बात को दूसरे अंदाज में बोल रहे हैं, या बोल सकते हैं यहाँ पे क्रिटिकल कि ये काफ़ी ज़्यादा सीरियस हैं। तो मैंने आंसर में सरकास्टिक लिखा है और जो रीजन दिया हुआ है उसको चलिए आप आंसर में देखिए। The tone of the writer in the given lines is sarcastic, कि देखिए जो टोन है ना राइटर का इन लाइनों में वो सरकास्टिक है, व्यंग्यात्मक है। ऐसा क्यों है? He compares understanding a poem to being even tougher than solving a sudoku because poems are intentionally written in a complex way to confuse the reader. ऐसा वो इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उनके अनुसार पोएम को समझना जो है ना सुडोकू खेलने से भी ज़्यादा कठिन है, क्योंकि जो पोएट हैं वो जानबूझ के इतने कठिन तरीके से पोएम को लिखते हैं कि जो रीडर है ना वो कंफ्यूज हो जाए, मतलब अपनी बात को दूसरे तरीके से यहाँ पे बोल रहे हैं, इसीलिए इसका टोन सरकास्टिक है, यानी व्यंग्यात्मक है या ताने मारने के समान है। अब इसमें थर्ड नंबर देखिए, complete the sentence appropriately. The author's use of vivid imagery in the paragraph 3 such as curl up in a ball and a cry and a jump up and down with joy greatly affects the reader because. तो यहाँ पे देखिए जो राइटर है ना उन्होंने विविड इमेजरी को अलग अलग प्रकार के चित्रात्मक शब्दों का यूज किया है, जैसे कि curl up in a ball and a cry, कि अपने आप में गुथ जाना और रोने लगना, और है jump up and down with joy, और खुशी के मारे उछल कूद करने लगना। तो इससे रीडर के ऊपर एक गहरा प्रभाव पड़ता है। ऐसा क्यों है? तो देखिए ऐसा इसलिए है क्योंकि इन शब्दों से विजुअल इफेक्ट पैदा होता है, लोगों को ऐसा लगने लगता है कि किसी चीज़ को वो देख रहे हैं, जिससे जो राइटर कहना चाहते हैं ना वो ज़्यादा प्रभावकारी, ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है। इसी को इसके आंसर में हम लोग लिखेंगे। It generates a visual effect that can be easily imagined by the reader in the right intensity. कि ये जो है ना विजुअल इफेक्ट को पैदा कर रहे हैं जो कि एक सही मात्रा में रीडर की इमेजिनेशन के ऊपर प्रभाव डाल रहे हैं। अब क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, the passage include some words that are opposites of each other from the sets A to E below, identify two sets of antonyms. तो देखिए यहाँ पे एंटोनिम्स के दो सेट हमको बताने हैं। चलिए इसको पढ़ते हैं और समझते हैं। ए है इंट्रीगुइंग एंड अप पुटिंग। तो देखिए इंट्रीगुइंग का मतलब होता है किसी चीज़ में घुस जाना, इंटरेस्टेड हो जाना, और अप पुटिंग का मतलब होता है इंटरेस्टेड ना होना, पसंद ना करना। तो ये दोनों एंटोनिम्स होंगे, तो ऑप्शन ए तो बिल्कुल करेक्ट हुआ इसका। बी देखिए डिसिफरिंग एंड इंटरप्रीटिंग। देखिए डिसिफरिंग और इंटरप्रीटिंग दोनों का मतलब होता है जिस चीज़ को हम जान नहीं पा रहे हैं, डिकोड को कोड करना, जिस चीज़ को हम समझ नहीं पा रहे हैं उसको समझ पाना, तो ये दोनों के दोनों सिनोनिम होंगे, इसीलिए बी जो है ना इसका नहीं होगा। सी देखिए अप्रिसिएट एंड अप्लाड, तो अप्रिसिएट का मतलब भी है किसी को शाबाशी देना, पसंद करना, और अप्लाउड का मतलब भी है किसी चीज़ को प्रशंसा करना, ठीक है, दोनों के दोनों सिनोनिम होंगे, तो सी भी इसका नहीं होगा। डी देखिए सिंपल एंड चैलेंजिंग, सिंपल माने होता है साधारण और चैलेंजिंग का मतलब होता है चुनौती से भरा हुआ, ये दोनों एक दूसरे के एंटोनिम है, तो इसका ये डी भी होगा, ठीक है। और ये देखिए इमोशंस एंड फीलिंग्स, इमोशंस का मतलब भी होता है भावनाएं और फीलिंग्स का मतलब भी होता है भावनाएं, ये दोनों सिनोनिम होंगे। तो इसीलिए इसमें जो टू सेट्स ऑफ एंटोनिम्स है उसमें फर्स्ट है ये इंट्रिगुइंग एंड ऑफ पुटिंग और दूसरा है डी सिंपल एंड चैलेंजिंग। अब इसमें फिफ्थ नंबर देखिए, कंप्लीट द सेंटेंस अप्रोप्रिएटली, कि सेंटेंस को हमको कंप्लीट करना है। We can say that the author's tone becomes more neutral and objective when discussing weird poems compared to other types of poetry because हम बोल सकते हैं कि जो ऑथर का टोन है वो काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रल और ऑब्जेक्टिव हो जाता है जब वो अनोखे पोएम्स के बारे में डिस्कस करते हैं एज कंपेयर टू बाकी पोइट्री के। इसका कारण क्या है? तो देखिए इसका कारण क्या है कि वो ये मानते हैं कि जो वियर्ड पोएम्स होते हैं, डाउन राइट वियर्ड पोएम्स होते हैं, उसमें पोएट जो है ना वो फिगरेटिव लैंग्वेज का यूज करते हैं जो कि राइट इंटेंसिटी में इमोशंस को पैदा करते हैं रीडर के अंदर में, ठीक है। तो इसी को इसके आंसर में हमको लिखना है। He admits that downright weird poems put the readers in a sense of bewilderment due to the use of figurative language that the reader can appreciate their uniqueness. तो देखिए वो एडमिट करते हैं कि जो अनोखे पोएम होते हैं वो रीडर के मन में एक अचंभा का भाव पैदा कर देते हैं अपने फिगरेटिव लैंग्वेज के द्वारा, और जो रीडर है ना उनकी खासियत को अप्रिशिएट किए बिना, माने बिना नहीं रह सकता। इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स है, based on the reading of the passage examine in about forty words how studying poetry can be like exploring a new city. तो देखिए जो पैसेज को हमने पढ़ा हुआ है उसके अनुसार हमको एग्जामिन करना है फोर्टी वर्ड्स में कि किस प्रकार से पोइट्री को पढ़ना जो है ना वो नए शहर को घूमने के बराबर है। तो देखिए नए शहर को घूमने के लिए हमारे मन में इंटरेस्ट होना चाहिए, जो नई नई चीज़ें हमको मिलेंगी उनको देखने का और समझने का और महसूस करने का जज्बा होना चाहिए, और जो चुनौती हमको मिलेगा, जो चैलेंजेज मिलेगा उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। सिमिलरली उसी प्रकार से पोइट्री को पढ़ने पे भी हमको नए नए एहसास होते हैं, नए नए चैलेंज मिलता है, उन सबको हमको एक्सेप्ट करना होता है। अगर उसको हमको सही ढंग से समझना है और महसूस करना है तो इन्हीं चीज़ों को इसके आंसर में हमको लिखना है।
Exploring a new city requires an open mind and a sense of interest, while studying poetry requires being receptive to diverse styles and approaches and open to being challenged and surprised by what you discover. तो देखिए नए सिटी को एक्सप्लोर करने के लिए ओपन माइंड होना चाहिए और सेंस ऑफ इंटरेस्ट होना चाहिए, जैसे कि हम समझ चुके हैं। सेम उसी प्रकार से पोइट्री को पढ़ने के लिए हमको अलग-अलग स्टाइल और अप्रोचेज को स्वीकार करने की योग्यता होनी चाहिए और ओपन होना चाहिए कोई भी प्रकार का चैलेंज या सरप्राइज हमको आता है उसके लिए। इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन है, what is the message conveyed by Hina's experience in the following case. यहाँ पे एक केस दिया हुआ है, उसमें से हमको बताना है कि हिना के एक्सपीरियंस से हमको क्या मैसेज यहाँ पे मिला हुआ है। Hina spends hours trying to analyse a poem for her assignment and finally feels a sense of accomplishment and pride once she understands. तो हिना जो है ना एक पोएम को एनालाइज करने के लिए जो उसको असाइनमेंट में मिला हुआ है कई घंटों से कोशिश कर रही है और आखिरकार उसको काफ़ी ज़्यादा खुशी का अनुभव होता है और उसको गर्व होता है जब इसको वो समझ जाती है। अब इसमें ऑप्शन ये देखिए, only those with natural talent for poetry should engage with it, कि केवल वही लोग जिनमें प्राकृतिक तौर पे पोइट्री को समझने का टैलेंट होता है वही लोग इसमें एंगेज हो सकते हैं। तो ऐसा तो यहाँ पे हमको नहीं पता चल रहा है, तो ऑप्शन ए इनकरेक्ट होगा। बी है persistence makes studying poetry a rewarding pursuit, बिल्कुल यही है कि अगर आप कंटिन्यू एफर्ट करते हैं तो पोइट्री को पढ़ना जो है ना काफ़ी ज़्यादा इनाम देने वाला आपके लिए साबित होगा, इसका ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यही इस केस में हम समझ पाए हैं कि हिना जो है ना लगातार उसको एनालाइज कर रही है घंटों तक और बाद में उसको सेंस ऑफ एकम्प्लिशमेंट और प्राइड फील होता है जब उसको समझ जाती है। सी देखिए, study of poetry is guaranteed to impress others, इसमें कोई गारंटी वाला बात नहीं है कि अगर आप पोइट्री को पढ़ते हैं तो इसमें कोई गारंटी तो है नहीं कि आप दूसरे को इम्प्रेस कर पाएंगे, तो सी इनकरेक्ट होगा। डी देखिए, the efforts of studying poetry is universally proportional to the rewards gain, बिल्कुल गलत है ये, ये तो डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ना कि यूनिवर्सली प्रोपोर्शनल है कि अगर आप पोइट्री को पढ़ने में जो एफर्ट लगाते हैं उतने ज़्यादा आपको रिवार्ड मिलेगा, है ना। यूनिवर्सली तो होगा नहीं कि कम रिवार्ड मिले, इसीलिए इसका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट होगा। अब इसमें क्वेश्चन नंबर एट जो इसका आखिरी क्वेश्चन है उसको ध्यान से सुनिए, काफ़ी नया टाइप का क्वेश्चन है। State whether the following lines display an example of a simple complex emotionally charged downright weird poem. तो देखिए बच्चों, इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करने के लिए ना कुछ नहीं करना है, ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। एक बार इसको आप पढ़िए, मैं पढ़ के सुनाता हूँ तो इसका आंसर आपको दिख जाएगा।
The sun rises in the east, a new day begins, a fresh start, birds chirp, nature wakes up, a peaceful feeling in my heart. तो देखिए इसमें क्या बोल रहा है कि जो सूर्य है ना वो पूर्व से उदय हो रहा है, नया दिन शुरू हो रहा है, एक नया शुरुआत है, पक्षी चहचहा रहे हैं, प्रकृति जाग रहा है और मेरे हृदय में काफ़ी शांति का एहसास हो रहा है। तो ये किस टाइप का पोयम है? एकदम सिंपल पोयम है। इसमें ना वर्ड्स में किसी प्रकार का कोई कॉम्प्लेक्सिटी है, ना इमोशनली आपको चार्ज कर रहा है, ना इसमें कोई फिगरेटिव लैंग्वेज का यूज किया गया है। इसीलिए इसका आंसर क्या होगा, ये सिंपल हो जाएगा, है ना। तो आपको इस टाइप के क्वेश्चंस के लिए भी तैयार रहना होगा। क्वेश्चन नंबर टू पे आ चुके हैं, जो कि अनसीन पैसेज का फैक्चुअल पैसेज वाला पार्ट है। इसमें भी जो स्ट्रेटजी हमको अपनाना है ना, उसमें सबसे सिंपल क्या है कि क्वेश्चन को पहले पढ़ें और क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली इसको हम लोग रीड करें। देखिए इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है कि complete the following analogy appropriately based on your understanding of paragraph one and two. तो देखिए जो एनालॉजी है उसको हमको कंप्लीट करना है पैराग्राफ एक और दो को पढ़कर। तो पैराग्राफ एक और दो को पढ़ते हैं, फिर इस एनालॉजी को पढ़ेंगे। तो देखिए इसमें बोल रहा है कि reduction in green areas has caused various environmental problems, कि जो ग्रीन एरियाज हैं धीरे धीरे जो ग्रीन एरियाज कम होते जा रहे हैं, लोग उसमें कंक्रीट के स्ट्रक्चर यानी घर वर बना रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम को पैदा कर रहा है। People squeezed between concrete structures are looking for various ways to meet their longing for green. अब लोग जो है ना कंक्रीट स्ट्रक्चर के बीच में दब चुके हैं, स्क्वीज हो चुके हैं, और जो उनको ग्रीन की ज़रूरत है, जो हरियाली की ज़रूरत है, इसके लिए अलग अलग उपाय वो तलाश रहे हैं। One of the ways to do so is vertical gardens and green walls. और एक तरीका है इसका वर्टिकल गार्डन्स क्या होता है, जो हम दीवार की तरह ऊंचाई में गार्डनिंग करते हैं, और दूसरा है ग्रीन वॉल्स, जहाँ पे वॉल्स को हम लोग ग्रीन करते हैं या ग्रीनरी लाते हैं। Vertical gardening is a unique method of gardening where plants are grown in a vertical position or upward, जैसे कि मैंने बताया, rather than in the traditional method of planting them on the ground. The purpose of vertical gardens and green walls, which arises from the studies of different disciplines, landscape architects, architects, engineers, etc., is to close the cold image of concrete and increase the visual value. तो देखिए जो पर्पज है वर्टिकल गार्डन्स का, ग्रीन वॉल्स का, वो अलग अलग स्टडीज़ के जो डिसिप्लिन है, जैसे इसमें बताया है कि जो लैंडस्केप आर्किटेक्ट होते हैं, आर्किटेक्ट इंजीनियर लोग होते हैं, उनका एक ही में होता है कि जो कंक्रीट का कोल्ड इमेज है, जो गंदा इमेज होता है केवल कंक्रीट को देखने से, उसको हटाया जाए, ख़त्म किया जाए, और उसके जगह जो विजुअल वैल्यू है, देखने का जो महत्व है, उसको बढ़ाया जाए। In this systems nature and structures are integrated and thus urban areas and the desired environment have become intertwined. तो देखिए इस प्रकार से क्या होता है कि जो स्ट्रक्चर है और जो नेचर है वो आपस में जुड़ जाता है अर्बन एरियाज में, शहरी क्षेत्रों में, और जो डिजायर्ड इन्वायरमेंट है कि एक तरफ शहर भी रहे और एक तरफ नेचुरल इन्वायरमेंट भी रहे, ये आपस में गूंथ जाता है, जुड़ जाता है।
अब देखिए इसको क्वेश्चन को देखते हैं जिसमें बोल रहा है कि we can say that the situation of people living in concrete structure is comparable with a fish living in a fish bowl. तो देखिए जो फिश होता है, मछली होता है, एक कांच के बर्तन में वो रहता है, तो बिल्कुल इंसान भी जो रह रहा है आज कंक्रीट स्ट्रक्चर के बीच में उस मछली की तरह है जो कि फिश बॉल में रहता है, और वर्टिकल गार्डन बिल्कुल उसी की तरह है। And the need for vertical gardens to the need for decoration in the fish bowl because जिस प्रकार से वो जो मछली का बर्तन होता है उसमें डेकोरेशन के लिए हम लोग छोटा छोटा प्लांट डालते हैं, पत्थर डालते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से वर्टिकल गार्डन्स है। ऐसा क्यों है? तो देखिए ऐसा इसलिए है कि अर्बन इन्वायरमेंट में अगर हमको खूबसूरती को लाना है, नेचर को लाना है, तो किसी न किसी प्रकार के आर्टिफिशियल ग्रीनरी को हमको लाना पड़ेगा। उसका एक साधन वर्टिकल गार्डन भी है और वर्टिकल गार्डन भी उसी प्रकार से शोभा को बढ़ाएगा जिस प्रकार से फिश को एक नेचुरल इन्वायरमेंट का एहसास करवाता है जो फिश बॉल के अंदर में डेकोरेशंस है वो। अब देखिए इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखें। To imitate a natural habitat fish requires decorations like plants और रॉक्स। तो देखिए जो प्राकृतिक वातावरण है ना, नेचुरल हैबिटेट है, उसको इमिटेट करने के लिए मछली को भी ज़रूरत होता है डेकोरेशन का, जैसे कि प्लांट्स और रॉक्स जो कि वो नेचुरल एनवायरनमेंट में पानी के अंदर में रहते हैं। उसी प्रकार से देखिए to improve their quality of life people living in urban areas need to improve their environment. कि अपने क्वालिटी ऑफ लाइफ को सुधारने के लिए जो लोग शहरी क्षेत्रों में रहते हैं उनको भी अपने वातावरण को सुधारने की ज़रूरत है। Their physical and mental health can be improved by green spaces like vertical gardens. उनका जो फिजिकल और मेंटल हेल्थ है वो भी इम्प्रूव हो सकता है अगर उनके आसपास ग्रीन स्पेसेस हों, जैसे कि वर्टिकल गार्डन्स होते हैं। अब इसका क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, fill the blanks with the appropriate option from those given in brackets based on your understanding of paragraph 2। तो जो पैराग्राफ 2 को पढ़ के हमने समझा है उसके ऊपर जो ब्लैंक है ना उसको हमको यहाँ पे भरना है। The statement that urban spaces have become more closely connected with the desired natural surroundings through the incorporation of nature and structures in vertical gardens and green walls is a. तो देखिए यहाँ पे क्या बोलता है कि जो स्टेटमेंट है कि अर्बन स्पेसेस जो हैं आजकल बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हो गए हैं, कि वहाँ पे रहने वाले लोगों के अंदर में बहुत ज़्यादा तीव्र इच्छा है, डिज़ायर है नेचुरल सराउंडिंग का। और इसका तरीका क्या है कि नेचर को इनकॉर्पोरेट किया जाए किसके रूप में, वर्टिकल गार्डन के स्ट्रक्चर्स के रूप में और ग्रीन वॉल्स के रूप में। ठीक है, आगे देखिए इज अ ओपिनियन। देखिए यहाँ पे ओपिनियन होगा ना, इफेक्ट नहीं होगा, ये कोई फैक्ट नहीं है कि सब लोग ऐसा चाह रहे हैं या स्ट्रांगली चाह रहे हैं या हर जगह हमको दिख रहा है, ऐसा नहीं है, ये एक ओपिनियन है। बिकॉज इट इज अ, उसके बाद देखिए सब्जेक्टिव जजमेंट और ऑब्जेक्टिव डिटेल। ये कोई ऑब्जेक्टिव माने विशेषीकृत स्पेशलाइज्ड डिटेल नहीं है, बल्कि ये सब्जेक्टिव जजमेंट है कि आपका सोचने का नज़रिया कैसा है इसको लेकर, इसके ऊपर ये बेस्ड है। ठीक है, तो फर्स्ट में ओपिनियन हो जाएगा और सेकंड में हो जाएगा सब्जेक्टिव जजमेंट।
इसके बाद इसका क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, ये बोलता है कि justify the following in about forty words. इसको फोर्टी वर्ड्स में हमको जस्टिफाई करना है कि while the survey result suggest that vertical gardens may be effective in improving the quality of life in urban areas, further research and evolution may be necessary to fully understand their effectiveness and potential drawbacks. तो देखिए ऊपर में एक सर्वे रिजल्ट यहाँ पे दिया हुआ है, इसको सबसे पहले देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे सर्वे रिजल्ट में देखिए टोटल पार्टिसिपेंट्स जो है ना फोर हंड्रेड हैं और यहाँ पे आप देखेंगे तो टोटल यहाँ पे फिफ्टीन पैरामीटर हैं। इसको अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जितने भी लाइफ के क्वालिटी वाले मैटर हैं उसमें स्ट्रांगली एग्री और एग्री करने वाले लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है और डिसएग्री करने वाले की संख्या और स्ट्रांगली डिसएग्री करने वालों की संख्या बहुत कम है, है ना। किसके रिलेटेड में? वर्टिकल गार्डन्स के रिलेटेड में। आगे जाके इसको पढ़ लेते हैं ताकि और अच्छे से ये समझ में आ जाए कि vertical garden case studies often show that though functionality should be in the foreground, when vertical gardens are planned, they are generally made as a aesthetic elements in the cities, underpasses and city squares and decorative elements in residences without seeking functionality. तो देखिए जनरली क्या होता है, जो केस स्टडी है वर्टिकल गार्डन के ऊपर, उसमें दिखाता है कि इसको इस ढंग से प्लान किया जाता है कि ये सिटी के अंडरपास और सिटी स्क्वायर में पाए जाते हैं, मतलब ऐसी जगहों में पाए जाते हैं जहाँ इनका उद्देश्य केवल डेकोरेटिव होता है, न कि ये हवा को साफ करने के लिए या और किसी डिज़ायर को पूरा करने के लिए बनाए जाते हैं। अब फोर नंबर में देखिए, expert support that the visual quality and evolution of landscape architecture is determined based on the satisfaction of the users. तो देखिए कहाँ पे इसको यूज किया जा रहा है ना, ये डिपेंड करता है कि जो यूजर है वो कितना सेटिस्फाइड है। Hence a survey of questionnaire was prepared for residents of varied age groups from the metropolitan city. तो देखिए ये जो मेट्रोपॉलिटन सिटी है उसमें अलग अलग एज ग्रुप के लिए क्वेश्चनियर यहाँ पे दिया हुआ है टेबल में। इसको आप देखेंगे तो इसमें अलग अलग क्वेश्चन पूछे गए हैं और इसके ऊपर ये सारे ऑप्शन हैं जो कि हम समझ चुके हैं, strongly agree, agree, neutral, disagree और स्ट्रांगली डिसएग्री, ठीक है ना। इसको आप क्लोजली पढ़ लीजिएगा। अब देखिए जो क्वेश्चन जिसको हम डिस्कस कर रहे थे जिसमें फोर्टी वर्ड्स में हमको लिखना है, यही बोल रहा है कि जो क्वेश्चनियर को हमने समझा है उसके अनुसार से हमको फोर्टी वर्ड्स में लिखना है कि जो वर्टिकल गार्डन है वो कितने इफेक्टिव हैं या उनके जो कमियां हैं, ड्राबैक्स हैं, वो क्या क्या हैं। तो देखिए इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखें। True because the majority of participants strongly agreed और agreed that vertical gardens can improve the quality of life of people in urban areas.
Increase air quality indoors and outdoors. तो देखिए वो जो सर्वे है क्वेश्चनियर का उसको हम पढ़ें तो हमको पता चलता है कि जो मैक्सिमम पार्टिसिपेंट्स हैं वो लोग स्ट्रांगली एग्री करते हैं या एग्री करते हैं कि वर्टिकल गार्डन्स जो है ना लोगों के जीवन स्तर को शहरी क्षेत्रों में सुधारेंगे और एयर के क्वालिटी को भी सुधारेंगे, चाहे घर के बाहर हो या अंदर हो। अब इसका ड्रॉबैक या कमियां देखिए। The survey lacks information about the long term benefits of vertical gardens and their potential impact on the environment and human wellbeing. तो इस सर्वे में जो इन्फॉर्मेशन है ना वो कम है, किससे रिलेटेड, कि वर्टिकल गार्डन्स का जो लॉन्ग टर्म बेनिफिट है वो कैसा होगा और इन्वायरमेंट के ऊपर और लोगों के जीवन के ऊपर इसका जो पोटेंशियल प्रभाव है वो कैसा होगा। तो इसी प्रकार से 40 वर्ड्स में आपको अपना जमा के लिखना होगा इसके आंसर को। अब इसमें क्वेश्चन नंबर 4 देखिए, based on the survey results which two concerns should a city government looking to install vertical gardens address. तो देखिए ये जो सर्वे रिजल्ट हमने देखा है उसको लेकर कौन सी दो चिंताएं एक शहरी सरकार को करनी चाहिए जो कि वर्टिकल गार्डन्स को इंस्टॉल करना चाहता है, इसको एड्रेस करना है। तो देखिए पहली चिंता तो है कि लोगों को इसका जो इफेक्ट है वो कैसा महसूस होगा, ठीक है, लोग कैसे इसके साथ रिएक्ट करेंगे या किस प्रकार से लोगों के लिए यूजफुल होगा, रियल में होगा या खाली दिखावा होगा। दूसरा क्या है, इसको इंस्टॉल करने का तरीका ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है वर्टिकल गार्डन्स का और ये बहुत ज़्यादा महंगा है और इसका देख रेख भी काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है और जटिल होता है ना, कॉम्प्लिकेटेड होता है। तो इन सबको इसके आंसर में हमको लिखना है। When planning to install vertical gardens, the city government should address these concerns. First, it is important to have a reasonable cost for installation and maintenance, जैसे कि मैंने बताया। सेकेंड है, installation area should focus on areas where driver distraction is less of a problem. कि देखिए भी इंपॉर्टेंट है कि आप शहर में ऐसे जगहों पर उसको लगा दे रहे हैं जहाँ पे जो ड्राइवर हैं वो डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे तो एक्सीडेंट बढ़ने लगेगा, इसीलिए उन जगहों पर इसको लगाना चाहिए जहाँ पे ड्राइवर का जो डिस्ट्रैक्शन है वो कम से कम। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, in table 1 the statement 3 vertical gardens increase air quality indoors and outdoors received the most neutral responses from participants with 51 respondents indicating a neutral response. State any one inference that can be drawn from this. तो यहाँ पे देखिए ये जो बहुत सारे इसमें क्वेश्चन पूछे गए हैं ना, उसमें आप ध्यान देंगे तो increase air quality indoors and outdoors है ना, इसका जब सर्वे हुआ है तो यहाँ पे जो क्वेश्चन बोल रहा है ना कि मैक्सिमम जो 51 लोग हैं उन्होंने न्यूट्रल रिस्पांस दिया है। इसका कारण क्या हो सकता है? तो देखिए उनको पता नहीं होगा कि क्या प्रभाव पड़ेगा जो वर्टिकल गार्डन्स है उसका एयर क्वालिटी के ऊपर, पहला चीज़ है। दूसरा चीज़ है उनको ऐसा भरोसा नहीं होगा कि इससे ज़्यादा एयर क्वालिटी में कोई सुधार आएगा। तो इन्हीं सबको इसके आंसर में लिखना है। The neutral response may be due to participants not being fully informed or aware of the effects of vertical gardens on air quality.
अब इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, select the option that correctly displays the intertwined signifies reference paragraph two. तो पैराग्राफ टू में जो बोलता है इंटरट्विन, वो कौन सा फिगर इसमें बता रहा है। इंटरट्विन का मतलब होता है आपस में गुथा हुआ। तो देखिए ये जो है ना गुथा हुआ नहीं है। सेकेंड जो है यहाँ पे देखेंगे तो एक दूसरे के ऊपर यहाँ पे देखिए गुथा हुआ है। थर्ड भी गुथा हुआ नहीं है, फोर्थ भी नहीं है और फिफ्थ भी नहीं है। तो इसमें गुथा हुआ क्या है, केवल और केवल सेकेंड है, इसीलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी ओनली सेकेंड। जो विजुअली इम्पेयर्ड कैंडिडेट्स हैं उनके लिए क्वेश्चन इसमें कि in the given sentence taken from paragraph one select the option that correctly replaces the underline word with its most likely antonym. इसके एंटोनिम को हमको बताना है, ठीक है, माने इसका उल्टा हमको बताना है। Vertical gardening is a unique method of gardening. Unique माने जो एकदम अलग हो, स्पेशल हो, खास हो, ठीक है ना। तो गार्डनिंग का एक यूनिक मेथड है बोलता है। तो इसको अगर हम लोग इसका एंटोनिम देखेंगे यूनिक का तो होगा स्टैंडर्ड मेथड, मतलब जो सबके लिए कॉमन हो, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन ए बोलता है एन इनडिफिनिट, तो ये तो नहीं होगा इनडिफिनिट, ये तो इसका एंटोनिम होगा ही नहीं यूनिक का इनडिफिनिट। एन एक्सक्लूसिव, तो देखिए यूनिक और एक्सक्लूसिव दोनों लगभग सेम मीनिंग करते हैं, तो ये भी नहीं होगा। कंबाइंड माने जुड़ा हुआ, ये भी नहीं होगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी अ स्टैंडर्ड, ठीक है। ये समझ में आ गया आप लोगों को। इसके बाद इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, infer one benefit and one drawback of vertical gardening in comparison to other solutions such as community gardens और पार्क्स। इसमें हमको लिखना है कि कम्युनिटी गार्डन्स और पार्क्स के कंपेरिजन में एक क्या बेनिफिट है वर्टिकल गार्डनिंग का और एक क्या ड्रॉबैक है। तो देखिए बेनिफिट तो है कि कम जगह में इसको हम कर सकते हैं, घर के अंदर भी कर सकते हैं, जबकि जो कम्युनिटी गार्डन है, पार्क है, वो घर के अंदर नहीं होगा। और ड्रॉबैक है काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, खर्चीला है और बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस इसको करना पड़ता है। तो इसी को इसके आंसर में लिखेंगे, one benefit of vertical garden over other green spaces is they are perfect for urban settings with limited space because they can be deployed in small spots. तो देखिए जैसे कि मैंने बताया कि कम जगहों में इसको हम इस इंस्टॉल कर सकते हैं, बहुत ही लिमिटेड स्पेस पे इसको हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं, जो कि अर्बन इन्वायरमेंट में बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। अब इसके बाद ड्रॉबैक देखिए, one drawback of vertical garden over other green spaces is installation and upkeep expenses could be more than those associated with other types of green spaces. तो जो बाकी टाइप के ग्रीन स्पेसेस हैं, जैसे कि जो नॉर्मल पार्क होता है, उसके कंपेरिजन में इसका इंस्टॉलेशन भी महंगा होता है और इसको मेंटेन करना भी काफ़ी ज़्यादा खर्चीला होता है। देखिए क्वेश्चन नंबर एट है, which of the following is the main take away from the study mention in the passage.
कि जो मेन टेक अवे है, क्या सीख मिल रहा है इस पैसेज को पढ़ने का, उसको इसमें पूछ रहा है। तो देखिए ये मिलेगा हमको लास्ट पार्ट में, the study acknowledged that vertical gardening has the potential to transform urban spaces into green sustainable areas and further research should explore the impact of vertical gardening on the environment and the human wellbeing. तो देखिए ये स्टडी हमको बता रहा है कि वर्टिकल गार्डन जो है ना उसमें एक बहुत ज़्यादा चांस है, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है कि जो अर्बन स्पेसेस है उसको ग्रीन और सस्टेनेबल एरिया में कन्वर्ट कर दे। लेकिन और ज़्यादा रिसर्च का ज़रूरत है ताकि इसके टोटल इम्पैक्ट को हम इन्वायरमेंट के ऊपर और ह्यूमन वेलबींग के ऊपर, कि इंसानों के ऊपर कितना अच्छा इसका प्रभाव है उसको समझ सकें। इसके लिए और ज़्यादा रिसर्च का हमको ज़रूरत है। अब चलिए इसके ऑप्शंस को देखते हैं। तो इसमें ऑप्शन ए बोलता है कि vertical gardening has minimal impact on the environment और ह्यूमन वेलबींग। तो ये तो हमने नहीं समझा कि इसका बहुत ही कम इम्पेक्ट है इन्वायरमेंट और ह्यूमन वेलबींग के ऊपर। बी है vertical gardening is a sustainable practice that can transform urban spaces into green areas. बिल्कुल यही हमने अभी पढ़ के समझा है कि जो वर्टिकल गार्डनिंग है वो एक सस्टेनेबल प्रैक्टिस है जो कि ट्रांसफॉर्म कर सकता है अर्बन स्पेसेस को ग्रीन एरियाज में। सी देखिए, the impact of vertical gardening on the environment and human wellbeing has already been thoroughly explored. ऐसा नहीं है, और ज़्यादा रिसर्च की ज़रूरत है जो हमने पढ़ा हुआ है। और डी है the study needs to include experts from horticulture firms to offer any recommendations for further research. ठीक है ना, तो ये भी हमने नहीं पढ़ा है कि कोई हॉर्टिकल्चर का फर्म आएगा, हॉर्टिकल्चरल फर्म आएगा और ज़्यादा रिकमेंडेशन करेगा अलग से रिसर्च के लिए। तो इसका ऑप्शन बी जो है ना बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सेक्शन बी में राइटिंग स्किल्स एंड ग्रामर है, जिसमें टोटल मार्क्स ट्वेंटी है। इसमें ग्रामर में टोटल टेन मार्क्स हैं। इसमें जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन दिया हुआ है वो ट्वेल्व है, जिसमें से टेन क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि fill in the blank by using the correct form of the word in the bracket for the given portion of a letter. एक लेटर का यहाँ पे पोर्शन दिया हुआ है, हिस्सा दिया हुआ है, ब्रैकेट में जो वर्ड है हाईलाइट, इसका करेक्ट जो फॉर्म है ना वो यहाँ पे हमको भरना है। तो इसको पढ़ते हैं। Dear sir, this is with reference to committee's letter of recommendation that blank highlight the nominations for safe residential area award for this current year. अब देखिए इसमें एक मज़ेदार बात है, इसमें बोलेंगे कि सब्जेक्ट कौन सा है, तो सब्जेक्ट इसमें काफ़ी लंबा दिया हुआ है, लेकिन एक्चुअल में लेटर को ही हमको सब्जेक्ट मान के चलना है। और लेटर को हम लोग सब्जेक्ट मानेंगे तो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होगा, और थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होगा तो यहाँ पे सिंपल प्रेजेंट में हाईलाइट जो है ना वो हाईलाइट्स हो जाएगा। ठीक है, ऐसा क्यों है? क्योंकि this is with reference to committee's letter. तो देखिए इसको हम लोग हटा देंगे तो इसको हम लोग सीधा लिख सकते हैं लेटर ऑफ रिकमेंडेशन दैट, ठीक है ना। तो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन दैट का मतलब हो गया कि लेटर जो है वो सिंगुलर हो गया और थर्ड पर्सन है, इसीलिए वर्ब के साथ में एस और ई जो लगता है सिंपल प्रेजेंट में, उस रूल के कारण यहाँ पे हाईलाइट का क्या हो जाएगा, हाईलाइट्स हो जाएगा। तो इसको ऐसा पढ़ेंगे कि dear sir, this is with reference to committee's letter of recommendation that highlights the nominations for safe residential area award for this current year. इसमें क्वेश्चन नंबर सेकेंड देखिए, read the given sentence from a recipe review article, identify the error and supply the correction in the sentence. तो यहाँ पे एक सेंटेंस दिया हुआ है जो कि एक रेसिपी रिव्यू आर्टिकल से लिया गया है, इसमें एरर को आइडेंटिफाई करना है और करेक्शन को सेंटेंस में हमको करके यहाँ पे लिखना है, क्या करेक्शन होगा उसको। इसको पढ़ते हैं सेंटेंस को कि this delightful recipe must keep your hunger pangs at bay with its balanced spices and oriental flavour. ठीक है, जो आंसर है ना उसको कॉपी में आपको ये जो फॉर्मेट यहाँ पे दिख रहा है एरर और करेक्शन वाला जो एक बॉक्स बना हुआ है, इसको आंसर शीट में लिख के ऐसे ही एरर के जगह में एरर लिखना है और करेक्शन के जगह में करेक्शन लिखना है। अब इस सेंटेंस को ध्यान से समझिए, इसमें पेंग्स एट बे इसका मतलब होता है कि किसी चीज़ को काबू में रखना। तो यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो डिलाइटफुल रेसिपी है, मतलब ये जो स्वादिष्ट रेसिपी है वो निश्चित तौर पे तुम्हारे भूख को काबू में रखेगा, क्योंकि इसमें जो मसाले हैं वो काफ़ी नियमित मात्रा में हैं, बैलेंस्ड हैं, और इसका फ्लेवर जो है ना वो भी ओरिएंटल है, काफ़ी अच्छा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए मस्ट जो यूज हो रहा है ना वो गलत है कि कोई भी रेसिपी चाहे वो कितना भी डिलाइटफुल क्यों ना हो, वो किसी के भूख को काबू में रखेगा ऐसा कोई गारंटीड नहीं है, वो काबू में रख सकता है। तो यहाँ पे जो डिग्री ऑफ ऑब्लिगेशन है ना वो मस्ट को यूज करके काफ़ी ज़्यादा कर दिया है। यहाँ पे क्या होगा, विल होगा। ठीक है, तो यहाँ पे एरर में हमको मस्ट लिखना है और करेक्शन में विल लिखना है। तो विल और मस्ट को लेकर जो नियम है, जो मॉडल वर्ब्स के नियम है ना, उसको और अच्छे से हम लोग समझते हैं ताकि इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए तो आपको दिक्कत ना हो। तो देखिए pangs at bay means to control something and prevent it from causing problems. Pangs at bay का मतलब होता है कि किसी चीज़ को कंट्रोल करना ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, जैसे इस केस में भूख को कंट्रोल करना ताकि भूख से कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके बाद विल और मस्ट को देखिए, इसको अच्छे से समझिए कि will and must are both modal verbs that express different degrees of obligation और नेसेसिटी। विल और मस्ट दोनों मॉडल वर्ब हैं, वो अलग अलग डिग्री ऑफ ऑब्लिगेशन या ज़रूरत को एक्सप्रेस करते हैं। Will expresses a likelihood और prediction of something happening in the future, while must expresses a stronger sense of obligation और नेसेसिटी। तो देखिए विल जो है ना, जो भविष्य में होने वाला है कोई भी चीज़ उसको बताता है, एक प्रकार का प्रिडिक्शन करता है आशावादी सोच के साथ कि हो जाएगा करके, लेकिन मस्ट जो है ना हो ही जाएगा, इस प्रकार के सेंस को बताता है। तो यहाँ पे इसीलिए will use होगा, मस्ट यूज नहीं होगा। अब इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड है, Abhilash and Neha had a conversation about the inauguration of Neha's dance academy. Abhilash और नेहा के बीच में एक कन्वर्सेशन हुआ था जब इनाग्रेशन के लिए लोग मिले थे नेहा के डांस एकेडमी में। रिपोर्ट अभिलाष क्वेश्चन, अभिलाष के क्वेश्चन को रिपोर्ट करना है। Is your best friend helping you in this venture, क्या तुम्हारी जो बेस्ट फ्रेंड है वो तुमको इस वेंचर में मतलब डांस एकेडमी में हेल्प कर रही है, इसको हमको रिपोर्ट करना है। तो इस टाइप के सेंटेंस को कैसे रिपोर्ट करते हैं, इससे जुड़े रूल्स क्या हैं और कितने वैरायटी ऑफ सेंटेंसेस इसमें हो सकते हैं, चलिए इसको अच्छे से समझ लीजिए ताकि कोई भी सेंटेंस इस टाइप का आता है तो उसको बड़ी इजी वे में आप रिपोर्ट कर सकें और पूरा पूरा नंबर आपको मिले। अब इसको समझने के लिए इन सेंटेंसेस को देखिए। पहला सेंटेंस है are you going to my house, तो देखिए क्या तुम मेरे घर जा रहे हो, तो इसका आंसर यस नो में दिया जा सकता है। क्योंकि इसका आंसर यस या नो में दिया जा सकता है तो जब इसको रिपोर्ट करेंगे तो हम लोग इफ़ का यूज करेंगे। इफ़ या वेदर का भी यूज कर सकते हैं, लेकिन जनरली इफ़ का यूज करते हैं। तो इसका रिपोर्ट कैसे करेंगे, किसी asked me if I was going to her house. बाकी जो रूल है एज it is हमने अप्लाई किया है कि आर का वाज हो गया है और माई का हर हो गया है, ठीक है। तो उसके बाद सेकेंड में देखिए, वेयर वेयर you going, कि तुम कहाँ जा रहे थे। अब इसका आंसर जो है ना वो यस या नो में नहीं दे सकता या दे सकती, इसका आंसर उसको पूरा सेंटेंस बना के बताना पड़ेगा कि वो कहाँ जा रही थी। तो इस टाइप के क्वेश्चन जिसके आंसर सेंटेंसेस में होते हैं ना, उसमें ये जो वेयर वेयर you going इसको हम लोग पूरा उतारते हैं, इसमें इफ वगैरह नहीं लिखते। तो यहाँ पे देखिए इसका रिपोर्ट कैसे होगा, he asked me where I was going, ठीक है। ये समझ में आ गया आप लोगों को। अब इसके बाद इसका रिपोर्ट करके आपको कमेंट में बताना है वेयर हैव you been, ठीक है। इसको रिपोर्ट करके आप कमेंट में बताइएगा, देखता हूँ कितने बच्चे इसका रिपोर्ट सही करते हैं। तो जो रूल है जो हमने समझा है कि जिसके वर्डी आंसर्स होते हैं उनमें हम लोग एज it is जो है ना उसको उतारते हैं, लेकिन जिनके आंसर यस नो में होते हैं तब वहाँ पे हम लोग इसका रिपोर्ट करने के लिए इफ़ का यूज करते हैं क्वेश्चन पूछने से पहले। और इसको एग्जांपल से समझते हैं। Would you like to eat some cupcakes, ये डायरेक्ट स्पीच है। रिपोर्टेड स्पीच में he asked me if I would like to eat some cupcakes, ठीक है। अब इसका सेकेंड देखिए, have you ever seen the Van Gogh paintings, ये डायरेक्ट स्पीच है, इसका रिपोर्टेड में होगा she asked me if I had ever seen the Van Gogh paintings, ठीक है। इसमें हैव का हैड हो गया है, मतलब प्रेजेंट परफेक्ट का पास्ट परफेक्ट हो गया है, जो रूल है उसके अनुसार से यू का आई हो गया है। इसके बाद और एक एग्जांपल से इसको समझिए।
इसमें डायरेक्ट में है कि are you eating your vegetables, तो इसको रिपोर्ट करेंगे कि she asked if I was eating my vegetables. ठीक है, ये समझ में आ गया आप लोगों को। इसके बाद देखिए कुछ सेंटेंसेस को आप याद कर लीजिएगा कैसे इसको रिपोर्ट करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बार के एग्जाम में आ सकते हैं। Could you please shut the door, इसको रिपोर्ट करेंगे कि she asked me to shut the door. Can you please help me, इसको रिपोर्ट करेंगे she requested me to help her. अब जो हमने समझा है क्वेश्चन उसका आंसर में हम आसानी से लिख सकते हैं। इसको समझने के बाद कि अभिलाष आस्क्ड नेहा, वेदर भी लिख सकते हैं या इफ भी लिख सकते हैं। Whether oblique if her best friend was helping her in that venture, यहाँ दिस का दैट हो गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, read the dialogue between Shabnam and her mentor Sara regarding her summer internship programme. ठीक है, तो यहाँ पे शबनम एक लड़की है जो कि अपने मेंटर सारा से बात कर रही है अपने समर इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए। तो सारा बोल रही है कि why did you choose to participate in this internship programme, कि वो शबनम से बोल रही है कि तुमने इस इंटर्नशिप प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए क्यों चूज किया। तो शबनम आंसर कर रही है, आहा I am convinced this programme has the potential to enhance my abilities. कि वो जो है ना इस चीज़ के लिए कन्विंस्ड है, श्योरिटी के साथ में है कि जो प्रोग्राम है उसके एबिलिटीज़ को बढ़ाएगा। अब इसमें क्वेश्चन बोल रहा है कि select the correct option to complete the reporting of the above dialogue. किसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें से करेक्ट ऑप्शन को हमको चूज करना है ताकि सही रिपोर्टिंग हो जाए जो ऊपर का डायलॉग हम लोगों ने पढ़ा है उसको। अब इसमें बोलता है देखिए सारा आस्क्ड शबनम, उसके बाद ब्लैंक है जिसमें से चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन होगा। In that internship programme Shabnam sighed and exclaimed that she was convinced that programme had the potential to enhance her abilities. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे why did you choose to participate in this internship programme, इस क्वेश्चन का आंसर जो है ना यस या नो में नहीं आएगा। इसका आंसर उसको वर्डली देना पड़ेगा, सेंटेंस बना के देना पड़ेगा, इसीलिए यहाँ पे इफ का यूज नहीं होगा। ये जो कि पूरा का पूरा क्वेश्चन है ना वो यहाँ पे आएगा। अब यहाँ पे डिड का यूज हुआ है, मतलब सिंपल पास्ट है ये, तो इसका पास्ट परफेक्ट में चेंज हो जाएगा। अब जब पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा तो देखते हैं ये चारों ऑप्शन में पास्ट परफेक्ट वाला ऑप्शन कौन सा है। तो इसका सी ऑप्शन देखिए, why he had chosen to participate. Actual में यहाँ पे सी होना चाहिए क्योंकि वो लड़की है, लेकिन इसमें दिया हुआ है ही, और चूंकि ये पास्ट परफेक्ट में कन्वर्ट हो रहा है, माने हैड यहाँ पे आएगा, तो इसीलिए इसका ऑप्शन सी ही करेक्ट होगा। ठीक है, why to choose to participate ये नहीं होगा, टू चूज पार्टिसिपेशन ये भी गलत है रूल के हिसाब से, और with her choice in participating ये तो बिल्कुल गलत है। तो इसका ऑप्शन सी ही करेक्ट ऑप्शन होगा, जिससे सेंटेंस बनेगा कि Sara asked Shabnam why she had chosen to participate in that internship programme, Shabnam sighed and exclaimed that she was convinced that program had the potential to enhance her abilities. ठीक है, ये समझ में आ गया आप लोगों को। अब इसको एक बार रिवाइज कर लीजिए। डायरेक्ट स्पीच और रिपोर्टेड स्पीच में सिंपल प्रेजेंट का पास्ट सिंपल हो जाता है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस का पास्ट कंटिन्यूअस, सिंपल पास्ट का पास्ट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट का पास्ट परफेक्ट और पास्ट कंटिन्यूअस का पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। विल का वुड, कैन का कुड, मे का माइट और मस्ट का हैड टू। ठीक है, इसको बार बार याद कर लीजिएगा, आप लोगों को बहुत ज़्यादा ये काम आएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, fill the blank by choosing the correct option to complete the concluding line of an issued circular by an organization to its managers. एक ऑर्गेनाइजेशन है जो अपने मैनेजर्स को एक सर्कुलर माने नियम इशू कर रहा है, उसमें से हमको करेक्ट ऑप्शन को चूज करके ये जो लाइन है ना उसको कंप्लीट करना है। A copy of the plan is enclosed and blank में देखिए क्या आएगा, that then this may be communicated to all team leaders for compliance. तो यहाँ पे देखिए दैट माने होता है वह, देन माने तब और दिस माने यह। तो सीधी सी बात है यहाँ पे दिस होगा, क्योंकि यहाँ पे सेंटेंस को पढ़िए, a copy of the plan is enclosed and this may be communicated to all team leaders for compliance होगा, है ना। दैट में भी नहीं हो सकता क्योंकि जो कॉपी ऑफ प्लान है ना वो इनक्लोज्ड है, मतलब इसमें शामिल है, यहाँ पे वो मौजूद है। वो दैट तब होता है जब वो दूर में रहता, और देन माने तो तब होता है, इसीलिए यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, दिस हो जाएगा। इस सेंटेंस होगा a copy of plan is enclosed and this may be communicated to all team leaders for compliance. इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स है, identify the error and supply correction for the given sentence from a commercial company's current marketing strategy. इसमें भी एरर को हमको बताना है कौन सा है। ये जो फॉर्मेट है उसको आपको कॉपी में लिख लेना है। सेंटेंस को पढ़ते हैं, the company aimed at increasing authority in areas frequently visited by the clients. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले इसको हम ध्यान से पढ़ेंगे तो क्या लिखा है कि commercial companies current marketing strategy, माने ये जो है ना करेंट है, मतलब अभी प्रेजेंट में है। और यहाँ पे देखिए जो वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज किया हुआ है एम्ड, जो कि इसको पास्ट में बनाता है। तो हंड्रेड परसेंट चूंकि ये करेंट में है तो वर्ब भी प्रेजेंट में होगा, पास्ट में नहीं होगा। इस में तो एम्ड होगा, इसके करेक्शन में होगा, क्योंकि यहाँ पे द कंपनी जो है ना वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो सिंपल प्रेजेंट में थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होने पे वर्ब के बाद में एस लगता है ना, तो ये हो जाएगा A I M S. The company aims at increasing authority in areas frequently visited by the clients. ठीक है, ये इसका करेक्शन हो जाएगा। अब इसका क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, select the option that identifies the error and supplies the correction for the closing line from an analytical report. तो देखिए एक एनालिटिकल रिपोर्ट के क्लोजिंग लाइन में हम लोगों को एरर को फाइंड आउट करना है और करेक्शन को करना है।
In conclusion this study explores the association among short sleep pattern and overweight youngsters. ठीक है, कि कंक्लूजन में यहाँ पे लिखा है कि ये जो स्टडी है वो बताता है क्या संबंध है शॉर्ट स्लीप पैटर्न में और ओवरवेट यंगस्टर्स में। अब यहाँ पे देखिए एमंग का मतलब क्या होता है, दो या दो से अधिक लोगों के बीच में या चीज़ों के बीच में, ठीक है। और बिटवीन मतलब होता है दो चीज़ों के बीच में। तो यहाँ पे देखिए दो चीज़ों का बात कर रहा है ये, शॉर्ट स्लीप पैटर्न और ओवरवेट यंगस्टर्स का। इसीलिए यहाँ पे क्या होगा, एमंग नहीं होगा, एमंग के जगह में बिटवीन होगा। इसको हम और अच्छे से समझेंगे। बाकी ऑप्शन को देखते हैं। यहाँ पे एक्सप्लोर से लिखता है, उसका एक्सप्लोर होगा, बिल्कुल गलत है, क्योंकि दिस स्टडी जो है ना वो सिंगुलर नंबर है, थर्ड पर्सन, जो हम आगे डिस्कस कर चुके हैं, इसीलिए सही है। उसके बाद यहाँ पे एंड के जगह में आर भी नहीं होगा, क्योंकि शॉर्ट स्लीप पैटर्न है ना और होगा ओवरवेट यंगस्टर्स, ना कि आर होगा या नहीं होगा, यहाँ पे और होगा। उसके बाद इन और फार बोलता है, तो ये फार कंक्लूजन तो हो ही नहीं सकता, इन कंक्लूजन होगा कि इस कंक्लूजन में, न कि इस कंक्लूजन के लिए, ठीक है, तो डी भी नहीं होगा, इसका ऑप्शन सी करेक्ट होगा। लेकिन इसको हम और अच्छे से समझते हैं। देखिए among and between have different usage based on the number of entities involve. Among is use to describe the relationship of three or more entities. जैसे मैंने बताया कि एमंग का उपयोग करते हैं दो या दो से अधिक, यहाँ पे तीन या तीन से अधिक दिया हुआ है। अब मान के चलिए कि दो या दो से अधिक एंटिटीज को डिस्क्राइब करने के लिए उनके बीच में रिलेशनशिप को। While between is use to describe the relationship between two entities, जबकि बिटवीन का मतलब होता है दो के बीच में, ठीक है। उस रिलेशनशिप को बताने के लिए हम लोग बिटवीन का यूज करते हैं, इसीलिए यहाँ पे एमंग की जगह में क्या होगा, वो बिटवीन होगा। क्वेश्चन नंबर एट है, complete the given narrative by filling the blank with the correct option. इसमें जो ब्लैंक है ना उसको करेक्ट ऑप्शन के साथ में हमको भरना है ताकि जो नरेटिव वो कंप्लीट हो जाए। The experience of nursing an injured bird left me blank grateful for knowing the importance of being kind and compassionate to all creatures. अब यहाँ पे देखिए क्या बोलता है कि जो अनुभव है एक बीमार या घायल चिड़िया का नर्सिंग करने का, देख रेख करने का, वो जो है ना ब्लैंक के बाद ग्रेटफुल उसको काफ़ी ज़्यादा संतोषजनक महसूस करवा रहा है, क्योंकि उनको पता चल रहा है कि जो दयालु होने का सभी जानवरों के प्रति में उसका महत्व क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ए ऑप्शन बोलता है फीलिंग, बी बोलता है हैविंग फेल्ट, सी बोलता है फेल्ट और डी बोलता है फील्स। अब यहाँ पे क्या हो सकता है, तो यहाँ पे होगा फीलिंग, है ना, क्योंकि देखिए ये जो है ना जो ग्रेटफुल इनको जो महसूस हो रहा है वो लगातार हो रहा है, ठीक है। हैविंग फेल्ट मतलब होता कि वो महसूस कर चुके थे, ये परफेक्ट में होता तो हैविंग फेल्ट तो होगा ही नहीं। और फेल्ट मतलब पास्ट वाला बात है, यहाँ पे तो पास्ट का कोई बात है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे सारा का सारा जो सेंटेंस है ना वो प्रेजेंट में है। और फील्स होगा नहीं, क्यों फील्स नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर वाला सब्जेक्ट नहीं है। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट क्या होगा, फीलिंग होगा, क्योंकि वो जो ग्रेटफुलनेस है उसको ये अनुभव कर रहे हैं कंटिन्यूली, ठीक है, इसीलिए इसका ऑप्शन है करेक्ट होगा फीलिंग। अब इसमें क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, report the dialogue between a vendor and his customer by completing the sentence. तो पूरे के पूरे ग्रामर में तीसरा क्वेश्चन है जो कि रिपोर्ट के ऊपर है, इसलिए रिपोर्ट को काफ़ी अच्छे से और ध्यान से आपको करना है। वेंडर बोल रहा है it is nice to see you sir. Customer, yes indeed, unlike last month I have been away for quite some time this month. ठीक है, अब आगे देखते हैं। The vendor greeted his customer respectfully and mentioned that he was pleased to see him. First वाला सेंटेंस खत्म हो गया, जिसको हमको करना है वो आगे दिया हुआ है। The customer answered in the affirmative and explained that. अब देखिए एक्सप्लेन that के बाद में क्या होगा यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये जो सेंटेंस है ना, इसका टेंस क्या है, यहाँ पे have been का प्रयोग हुआ है और फार का प्रयोग हो रहा है, मतलब ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है, ठीक है। तो ये जो है ना पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ पे जो लास्ट वर्ड है ना वो प्रीवियस हो जाएगा और दिस का दैट हो जाएगा। अब देखिए इसको हम लोग रिपोर्ट कैसे करेंगे, पूरा सेंटेंस को पढ़ लेते हैं। The vendor greeted his customer respectfully and mentioned that he was pleased to see him. The customer answered in the affirmative and explained that. इसके बाद देखिए जो आंसर है यहाँ से हमको लिखना है, unlike the previous month he had been away for quite some time that month. ठीक है, ये क्या हो जाएगा, पूरा पूरा इसका आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, fill the blank by choosing the correct option to complete the live feed on school news channel. एक स्कूल का न्यूज़ चैनल है जिसमें लाइव फीड हो रहा है, उसके लिए यहाँ पे एक सेंटेंस दिया हुआ है, उसमें करेक्ट ऑप्शन को हमको चूज करना है ताकि कंप्लीट हो जाए। Congratulations change makers, the regional competition awards have been announced and our school music club blank the first prize. ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान देंगे तो पूरा का पूरा सेंटेंस जो है ना वो प्रेजेंट में है। अब इसके ऑप्शन देखिए, ये बोलता है हैड बीन वन, तो ये जो पास्ट है ना गलत होगा। Will win, ये फ्यूचर है भी गलत होगा। वाज विनिंग, जीत रहा था, है ना, अभी पास्ट है भी गलत होगा। तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट होगा, हैज वन। ठीक है, तो सेंटेंस कैसे हो जाएगा कि the regional competition awards have been announced and our school music club has won the first prize, कि हमारा जो स्कूल म्यूजिक क्लब है उसने पहला पुरस्कार जीता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, complete the line from a self awareness song by filling the blank with the correct option. तो यहाँ पे एक लाइन को कंप्लीट करना है जो कि सेल्फ अवेयरनेस सॉन्ग के ऊपर है। करेक्ट ऑप्शन के साथ में इसको पढ़ते हैं और करते हैं। The river runs through your veins, के जो नदी है तुम्हारे वेंस से बह रही है। The trees and mountains blank your name, the moon and stars watch over you are guiding your way back home to dream the night away.
तो देखिए जो पूरा का पूरा इसमें सेंटेंसेस दिया हुआ है ना, ये सारे के सारे प्रेजेंट में हैं कि जो ट्रीज हैं, जो माउंटेन्स हैं, वो तुम्हारे नाम हैं, जो मून और स्टार्स हैं तुमको देख रहे हैं और तुम अपने घर की तरफ वापस गाइड हो रहे हो, और जो ड्रीम है नाइट का है ना, वो यहाँ पे है। इस टाइप का इसका मीनिंग निकल रहा है मोटा मोटा। तो देखिए इसमें ए ऑप्शन बोलता है विल कॉल, ये फ्यूचर तो है ही नहीं, फिर भी बोलता है काल। तो यहाँ पे देखिए काल ही होगा क्योंकि द ट्रीज एंड माउंटेन्स
ये प्लूरल नाउन है।
यहाँ पे डी में काल से दिया हुआ है, अगर ये सिंगुलर रहता तो ये काल से होता, लेकिन चूंकि ये थर्ड पर्सन ऑप्शन बी करेक्ट होगा काल।
प्लूरल नाउन है।
और हैड कॉल्ड तो होगा ही नहीं क्योंकि ये प्रेजेंट है, पास्ट तो है ही नहीं, इसीलिए इसका ऑप्शन बी काल सही होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 जो ग्रामर में लास्ट क्वेश्चन है उसको पढ़ते हैं और इसको सॉल्व करते हैं कि identify the error and supply correction for the following note in a passengers flight instruction manual. तो यहाँ पे पैसेंजर्स फ्लाइट इंस्ट्रक्शन मैन्युअल का एक नोट है, है ना, जो पैसेंजर्स के लिए है, उसमें एक एरर दिया हुआ है, उसमें हमको करेक्शन करना है। नोट है कि passengers will not reach the airport late in order to avoid a fine equivalent to 5% of the basic fare. तो यहाँ पे देखिए क्या बोलता है कि पैसेंजर्स विल नॉट रीच। अब यहाँ पे विल का यूज कर रहा है, जैसे कि हम विल के बारे में जान चुके हैं कि ये लीस्ट अमाउंट ऑफ ऑब्लिगेशन को दिखाता है, सबसे कम मात्रा के ऑब्लिगेशन को दिखाता है। यहाँ पे एटलीस्ट मस्ट तो नहीं होना चाहिए, लेकिन 50% ऑब्लिगेशन होना ही चाहिए कि जो पैसेंजर्स हैं ना वो एयरपोर्ट में लेट ना पहुँचें। अगर पहुँचेंगे तो क्या होगा, उनको जो बेसिक फेयर है ना उसका 5% जुर्माना देना पड़ेगा। तो यहाँ पे विल के जगह क्या होगा, शुड होगा। तो इस टाइप का फॉर्मेट आपको कॉपी में बनाना है और इधर में क्या लिखेंगे विल, और करेक्शन में लिखेंगे शुड। तो विल और शुड को भी अच्छे से हम लोग समझ लेते हैं। देखिए will is use to express a future event or action that is certain to happen or is intended to happen, है ना, कि जो होने वाला है या जिसके होने की संभावना है। Should is often use to indicate an obligation, duty or recommendation. तो यहाँ पे शुड यूज होगा क्योंकि शुड से ये पता चलेगा कि अगर वो लेट जाते हैं तो उनको 5% जुर्माना पड़ेगा, इसीलिए वो लेट ना जाएं। अब देखिए राइटिंग पे आ चुके हैं। इसमें राइटिंग स्किल्स का टेस्ट होता है। टोटल 10 मार्क्स हैं, इसमें लेटर राइटिंग में 5 मार्क्स है। तो चलिए क्वेश्चन 4 ए को पढ़ते हैं और देखें कि लेटर राइटिंग कैसे करें कि पूरे के पूरे नंबर हमको मिलें। कि as Vaishali Nathani of 214 Indrayani apartments, Vaishali street, Udaipur, you believe that forming ecology clubs and appointing eco-minders in your city can aid in the preservation and conservation of nature.
Write a letter to the MLA of your city area in about 120 words suggesting the need to form such clubs. Share their importance and implications. Recommend the involvement of resident volunteers for implementation of eco club activities that nurture and protect the local ecosystem. तो देखिए इसमें क्या बोल रहा है कि अपने आप को आपको वैशाली नाथानी मानना है और एड्रेस है आपका 214 इंद्रायणी अपार्टमेंट्स, वैशाली स्ट्रीट, उदयपुर। आपका विश्वास है कि इकोलॉजी क्लब बनाने से और इको माइंडर्स को आपके सिटी में अपॉइंट करने से जो प्रिजर्वेशन और कंजर्वेशन है नेचर का, माने प्रकृति की जो सुरक्षा है और समृद्धि है वो बढ़ेगा। आपको अपने एरिया के एमएलए को लेटर लिखना है 120 वर्ड्स में और उनको सजेस्ट करना है कि इस प्रकार के क्लब्स बनाने की ज़रूरत है और उनको बताना है कि जो इम्पोर्टेंस है और इम्प्लीकेशंस है इस प्रकार के क्लब का वो कैसा है। आपको रिकमेंड भी करना है कि जो रेसिडेंट वॉलंटियर्स होते हैं, जो स्वैच्छिक कार्यकर्ता होते हैं, उनको इसमें इन्वॉल्व किया जाए ताकि ये जो इको क्लब की एक्टिविटीज़ हैं उनसे नर्चर किया जा सके और प्रोटेक्ट किया जा सके लोकल इकोसिस्टम को। तो इसके ऊपर चलिए देखिए कि किस प्रकार से हम लोग लेटर लिखें। तो ये लेटर टू एमएलए वाला क्वेश्चन है। तो देखिए सबसे पहले हमको यहाँ पे जो सेंडर्स है, भेजने वाला है, उसका एड्रेस लिखना होता है। इसमें है 124 इंद्रियानी अपार्टमेंट्स, वैशाली स्ट्रीट, उदयपुर। फिर उसके बाद एक स्पेस देते हैं, फिर डेट डालते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने डेट डाला हुआ है, आपको इसमें एग्जाम का डेट डालना है 21 अगस्त 2023। इसके बाद आपको जिसको आप भेज रहे हैं उनको एड्रेस करना है। तो इसमें भेज रहे हैं एमएलए को, यहाँ पे लिखेंगे to the MLA Kelo Vihar colony Udaipur. यहाँ पे देखिए जो केलो विहार कॉलोनी की जगह में आप कुछ भी इमेजनरी एड्रेस दे सकते हैं। फिर इसके बाद सब्जेक्ट में देखिए suggestion for establishing ecology clubs, जो हमारा सजेशन है उनको उसको सब्जेक्ट में काफ़ी प्रिसाइज में और छोटे वर्ड्स में हमको लिखना है। फिर इसके बाद लिखेंगे सैल्यूटेशन करेंगे डियर सर अब्लिक मैडम। फिर यहाँ पे देखिए पूरे के पूरे लेटर को मैंने तीन पैरा में बांटा हुआ है। फर्स्ट पैरा में लिखेंगे कि with utmost respect I am writing this letter to bring your attention the pressing need for the formation of ecology clubs in our city. Given the accelerating environmental challenges, establishing such clubs with dedicated eco-minders can significantly contribute to the preservation and conservation of our precious natural resources. अब इसमें देखिए, इसमें जो भी मैंने वर्ड्स यूज किए हुए हैं ना, वो पूरे के पूरे जो क्वेश्चन है वहाँ से मैंने लिए हुए हैं ताकि हम क्वेश्चन से भटके नहीं।
अब इसके सेकेंड पैरा में लिखेंगे कि ecology clubs play a pivotal role in creating awareness about environmental issues, fostering sustainable practices and initiating local conservation efforts. I urge you to consider encouraging resident volunteers to actively participate in these clubs, ensuring the engagement of our community in nurturing and protecting our local ecosystem. Your support in this matter is crucial for a sustainable and a greener future for Udaipur. I believe that together we can make a positive impact on our environment. ठीक है, तो देखिए हमने सबसे पहले बताया उनको कि प्रॉब्लम क्या है, क्या चैलेंज आ रहा है, और उसके बाद उसके सॉल्यूशन को हमने वैसे ही बताया जैसे क्वेश्चन में बोला हुआ है। अब लास्ट में देखिए, you are requested to kindly consider this suggestion to ensure better preservation and conservation of nature. ठीक है, उसके बाद एंड करेंगे you are sincerely. याद रखिएगा यहाँ पे यूआर से हमें ना एपोस्ट्रोफ को नहीं लगाना है। फिर उसके बाद यहाँ पे सिग्नेचर करते हैं, तो जो नाम इस क्वेश्चन में दिया हुआ है वो है वैशाली नथानी, और नीचे हम लिखेंगे अ कंसर्न रेसिडेंट। तो यहाँ पे देखिए इस प्रकार का अगर आप लेटर राइटिंग करते हैं लेटर टू एमएलए में, तो मान के चलिएगा कि आपको पूरा का पूरा नंबर जरूर मिलेगा। अब इसमें आर वाला क्वेश्चन फोर भी देखिए। As Arman Khan, the school literary captain of Ujjwal Academy, Old City, Kiladarabad, you believe that languages can help bridge regional divides and promote unity. Write a letter to the editor of a national daily in about 120 words suggesting the introduction of an online regional language learning program managed and run by the student council and language clubs in the city. The program aims to help residents who have recently relocated to a new region in picking up the local language organically, share the importance and credibility of such a program and suggest a feasible way to execute it along with possible activities. तो देखिए लेटर टू एडिटर वाला क्वेश्चन है। देखिए इसमें बोलता है कि आप अरमान खान हैं, आप स्कूल लिटरेरी कैप्टन हैं उज्जवल एकेडमी में, आपका जो शहर है ओल्ड सिटी किलादारबाद है, आपका भरोसा है कि जो लैंग्वेज है वो अलग-अलग क्षेत्रों में जो डिवाइड है उसको ख़त्म कर सकता है, यूनिटी को बढ़ा सकता है। आपको एक नेशनल डेली के एडिटर को 120 वर्ड्स में लेटर लिखना है, उनको सजेस्ट करना है कि वो अपने पेपर में पब्लिश करें एक ज़रूरत को, जो ज़रूरत क्या है online regional language learning programme का, जो कि मैनेज होगा, रन होगा स्टूडेंट काउंसिल के द्वारा और जो लैंग्वेज क्लब हैं शहर में उनके द्वारा। इस प्रोग्राम का उद्देश्य होगा कि जो रेसिडेंट अभी-अभी किसी दूसरे क्षेत्र से आए हैं वो लोकल लैंग्वेज को अच्छे से सीख सकें। देखिए ये जो प्रोग्राम है उसके इम्पोर्टेंस और क्रेडिबिलिटी को आपको समझाना है, साथ ही साथ एक फिजिबल वे उनको बताना है ताकि सारी एक्टिविटीज़ को सही ढंग से एग्जीक्यूट किया जा सके। तो चलिए देखिए लेटर टू एडिटर में इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे आंसर करें ताकि पूरा का पूरा नंबर हमको मिले।
देखिए इसमें सबसे पहले सेंडर्स एड्रेस होता है, इस केस में है उज्जवल एकेडमी ओल्ड सिटी किलंदरबाद। इसके बाद होता है डेट, इस केस में मैंने जो डेट है अपने मन से डाला हुआ है, आप एग्जाम का डेट यहाँ पे डालेंगे, ये है 30 दिसंबर 2023। इसके बाद सेंडर्स एड्रेस होता है, तो देखिए इसमें नेशनल डेली का नाम नहीं दिया हुआ है, तो मैंने इमेजिनरी अपने मन से लिखा हुआ है। अगर नाम दिया रहता तो नाम हम यहाँ पे लिखते। तो यहाँ पे क्या है कि the editor Times of India Khelo Vihar Kilandarabad, ठीक है, इस प्रकार से आपको यहाँ पे लिखना है। उसके बाद देखिए जो सब्जेक्ट है वो क्या है, introduction of online regional language learning programs, इसको हम इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हैं। फिर उसके बाद सैल्यूटेशन देंगे, डियर सर मैडम, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए ये जो कि पूरा का पूरा लेटर है
मैंने तीन पैरा में लिखा हुआ है।
तो आपको भी इस टाइप से लिखना है। तो इसमें सबसे पहले पैरा में लिखेंगे कि through the columns of your reported newspaper I wish to make the people aware of the importance of the introduction of an online regional language learning program in our city. It is my belief that languages can assist in bridging regional divides and promoting unity by participating in this program. Residents who have recently moved to a new region can naturally learn the local language, build a positive relationship with the locals and foster mutual understanding. तो देखिए इसमें मैंने जो प्रॉब्लम है जो क्वेश्चन में दिया हुआ है और किस टाइप का सॉल्यूशन मैं चाहता हूँ उसको मैंने अच्छे से एड्रेस किया हुआ है। इसी प्रकार से आपको इसको प्रैक्टिस करके लिखना है। अब इसके सेकंड में देखिए, these residents can learn the local language organically through this online program that is organized and run by student council and language clubs for a period of 3 months. This project may only be held on weekends, which will allow individuals to participate without interfering with their work or academic obligations. To make this training more interesting, one might engage in activities like language exchange programs, cultural events and online group discussions. ठीक है, उसके बाद देखिए जो कंक्लूडिंग पैराग्राफ है इसमें हम लोग लिखेंगे कि by writing my letter in your daily columns I am to encourage the community to support this initiative because it has the ability to unite people, advance language skills and strengthen bonds of brotherhood. ठीक है, तो देखिए हमने पूरी तरह से इसको कंक्लूड कर दिया। फिर इसके बाद एंड करेंगे yours truly Armaan Khan captain literary club. तो देखिए इस प्रकार का अगर आप लेटर टू एडिटर लिखेंगे तो मान के चलिएगा कि आपका एक भी मार्क्स नहीं कटेगा। क्वेश्चन नंबर 5 जो है वो एनालिटिकल पैराग्राफ से है। तो इसमें देखिए क्वेश्चन बोलता है कि Shirin of class 10 is contesting for the post of the junior school captain in the upcoming student council elections. Given below is her character traits graphic shared in the public domain by the school counsellor for the awareness of student voters at school. तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या बोलता है कि शिरिन जो है ना class 10 की स्टूडेंट है और वो जूनियर स्कूल कैप्टन के पोस्ट के लिए इलेक्शन में भाग लेना चाहती है, जो कि आने वाला इलेक्शन है स्टूडेंट काउंसिल का।
यहाँ पे देखिए उसके करेक्टर ट्रेट का ग्राफिक दिया हुआ है, जिसको स्कूल काउंसलर ने स्टूडेंट वोटर्स के अवेयरनेस के लिए पब्लिक डोमेन में डाला हुआ है स्कूल में, ठीक है। तो यहाँ पे जो उसके ट्रेट्स दिए हुए हैं ना, उसी के हिसाब से हमको उसके सपोर्ट में या अपोज में एनालिटिकल पैराग्राफ को लिखना है। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं, फिर सपोर्ट में देखेंगे कि कौन-कौन सा ट्रेट हम लोग लें और अपोज में भी उसी प्रकार से हम लोग देखेंगे कि all Tshering's peers have been asked to write a paragraph in about 120 words analysing these traits to either support or oppose her candidature. तो देखिए इसमें क्वेश्चन बोलता है कि सारे उसके जो पीर्स हैं उनको बोला गया है कि वो एक पैराग्राफ लिखें 120 वर्ड्स में, या तो उसको सपोर्ट करें या अपोज करें, लेकिन किसके अनुसार ये जो ट्रेट्स यहाँ पे दिए हुए हैं उनके अनुसार उसके कैंडिडेचर को अपने मन से नहीं लिखना है। As one of her peers write this analytical paragraph by selecting some of the traits that support your analysis. देखिए इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि आप भी उसके एक साथी हैं, आपको एक एनालिटिकल पैराग्राफ लिखना है, इसमें से कुछ ट्रेट को यूज करते हुए या आप सपोर्टिंग में लिख सकते हैं या अपोजिंग में लिख सकते हैं, ठीक है। अब आगे देखिए, you may begin like this, आप इसको ऐसा शुरू करेंगे। As a responsible student voter I believe Tsering possesses does not possesses the necessary traits to be a school captain. और इसको एंड में लिखेंगे कि for these reasons I believe she has does not have the potential to be a good school captain and I support oblique oppose her candidature. अब देखिए सबसे पहले हम लोग सपोर्ट में कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे सपोर्ट में देखिए कौन-कौन से ट्रेट दिए हुए हैं। सबसे तो अच्छा ट्रेट बीच में दिया हुआ है कि helps his peers in their difficulties academic और पर्सनल, कि वो सबकी मदद करती है। उसके बाद देखिए मेंटेन्स डिसिप्लिन स्टडी रूटीन, कि अच्छा स्टडी रूटीन को मेंटेन करती है। फोकसेस ऑन एक्सीलेंट आउटकम्स, वो फोकस करती है एक्सीलेंट आउटकम के लिए। Exhibits good decision making skills, अच्छे डिसीजन मेकिंग स्किल्स को एग्जिबिट करती है। और उसके बाद देखिए believes in one for all and all for one, कि वो अपने को सब में मानती है और सबको अपने में मानती है। Works hard to achieve goals, और कठिन मेहनत करती है गोल पाने के लिए, ठीक है। तो जो सारे के सारे ट्रेड्स हैं ना वो उसके पॉजिटिव ट्रेड्स हैं। अब इसके अनुसार हम लोगों को लिखना है कि उसका कैंडिडेचर जो है ना काफ़ी अच्छा है। अब देखिए इसको कैसे लिखें। अब यहाँ पे हेडिंग में लिखेंगे इसके आंसर में कि supporting Tshering's candidature. As a responsible student voter, I believe Tsering possesses the necessary traits to be a school captain. Tsering is a supporter of the one for all and all for one policy, which is essential to building inclusivity and a feeling of community in the school. She maintains disciplined study routine and hard work ethic, demonstrates her capacity for time management and prioritization. Tsering exhibits good decision-making skills. She is sensitive but less impulsive and focuses on the quality of the work that is given to her. Her willingness to help her peers in their personal or academic difficulties demonstrate her compassion and empathy.
Despite her average academic performance, her drive for recognition and her upbeat outlook will spur her on to strive for excellence. For these reasons, I believe she has the potential to be a good school captain and I support her candidature. तो देखिए इसको हमने सपोर्ट में लिखा हुआ है।
अब शेरिंग के नेगेटिव ट्रेट्स को देखिए, इसमें फर्स्ट है thrives only on appreciation, second है is less impulsive but highly sensitive, third है is an average academic performer. ये जो नेगेटिव ट्रेट्स हैं उसके आधार पे हमको उसके कैंडिडेचर के अपोज में पैराग्राफ को लिखना है।
Opposing Tsering's candidature. As a responsible student voter, I believe Tsering does not possess the necessary traits to be a school captain. It's possible that Tsering's remarkable sensitivity gets in the way of her capacity to lead effectively and make difficult decisions. Although it is admirable that she is willing to help her peers, it could also divert her attention from her duty as the school captain. She follows a disciplined study routine, yet her average academic performance raises questions about her lack of academic discipline. Additionally, her desire for recognition can lead her to put the welfare of the school community before her own needs. She is less impulsive and highly sensitive and thrives only on appreciation, so it is not possible for her to deal with all those situations which are crucial for the school's smooth functioning. For these reasons, I believe she does not have the potential to be a good school captain and I oppose her candidature. तो यहाँ पे अगर इस टाइप से आप लोग लिखते हैं एग्जाम में तो मान के चलिएगा कि एक भी मार्क्स आपका नहीं कटेगा। अब इसके आर में फाइव बी वाला क्वेश्चन देखिए कि is the captain of the school's cultural club, you have been asked to study the given itinerary provided by a tour organising vendor. तो आप यहाँ पे स्कूल के कल्चरल क्लब के कैप्टन हैं और आपको बोला गया है कि एक टूर ऑर्गेनाइजिंग वेंडर ने एक आइटनरी प्रोवाइड किया है, उसको आप पढ़ें। अब इस आइटनरी को देखिए, A three N oblique two D educational tour for the senior school students, Jabalpur and Ranha national park, Madhya Pradesh. तो यहाँ पे तीन रात और दो दिन का एजुकेशनल टूर है सीनियर स्कूल स्टूडेंट्स के लिए, जबलपुर और रान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के लिए। अब इसमें क्या क्या है देखिए, tour travel and sight seeing by bus, accommodation on quad sharing basis, one staff complimentary for every 20 students, bottled mineral water throughout the tour, dance party on 22 November, insurance policy of 20,000 per head, provision of tour managers assistance to all places. अब यहाँ पे देखिए पूरा का पूरा एक टेबल दिया हुआ है जिसमें डे, जिस डे से टूर शुरू होगा उसके estimated time of departure from ये दिया हुआ है, एस्टिमेटेड टाइम ऑफ अराइवल दिया हुआ है, साइट सीइंग डेस्टिनेशन एक्टिविटी दिया हुआ है और time spent at the destination कि कितना समय उस डेस्टिनेशन पे हम गुजारेंगे वो सब यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, इसको पूरा अच्छे से हमको पढ़ना है। एग्जाम में आप बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा ना, नहीं तो क्या होगा, कुछ ना कुछ मिस होगा तो आपसे गलती होगा। जैसे इसमें 22 नवंबर 2023 से 8:49 एम नागपुर जंक्शन से निकल रहा है। ठीक है, और इसके बाद जिस जगह पे जाना चाहता है वो है होटल, और वहाँ पे अराइव होगा ये 5:23 पी एम को। उसके बाद 23 नवंबर 2023 को 9 बजे होटल से निकलेगा और 10 बजे पहुँचेगा ये भंवरताल गार्डन। ठीक है, उसमें एक घंटा रुकेगा। तो इसको आप इस प्रकार से पूरा पढ़ेंगे तो लास्ट में ये चार बज के इक्कीस मिनट पे नागपुर रेलवे स्टेशन में आके आपको फिर से ड्रॉप करेगा, छोड़ेगा। ठीक है, अब इसमें देखिए बोलता है कि analyse this itinerary to either approve or reject the tour proposal while focusing on the student safety, interest and physical wellness. Write this analytical paragraph in about 120 words by selecting features that support your analysis. तो देखिए इसको अप्रूव करना है या रिजेक्ट करना है इस प्रपोजल को, और फोकस करना है कि जो स्टूडेंट हैं उनका सेफ्टी, इंटरेस्ट और फिजिकल वेलनेस जो है ना वो हमारे कंसिडरेशन में रहे। 120 वर्ड्स में इसमें लिखना है और जो आइटनरी दिया हुआ है उसी के सपोर्ट से हमको एनालिसिस करना है। You may begin like this. आपको ऐसा लिखना शुरू करना है कि ये thorough analysis of the itinerary provided by the tour organising vendor reveals that the tour proposal should be accepted, rejected. अगर आप एक्सेप्ट करते हैं तब भी आपको ये जो दिया हुआ है उसका सहारा लेना है, और रिजेक्ट करते हैं तब भी इसमें जो दिया हुआ है ना उसको मेंशन करते हुए आपको उसको रिजेक्ट करना है। You may end like this, और आखिरी में आपको ऐसा लिख के एंड करना है, therefore the tour proposal for the educational trip should be approved और रिजेक्टेड। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो भी दिया हुआ है ना उसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप इसको दोनों साइड में लिख सकते हैं, है ना। मैंने कैसे लिखा हुआ है उसको आप ध्यान से समझिएगा, उसी के हिसाब से आपको प्रैक्टिस करना है। और यहाँ पे इसको पॉज करके एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अब इसके आंसर में सबसे पहले हेडिंग डालेंगे accepting the proposal. A thorough analysis of the itinerary provided by the tour organising vendor reveal that the tour proposal should be accepted. It is thoughtfully designed and offers a variety of instructive exercises for the pupils. Students will have the chance to learn about history, art and nature through the visits to Bhanwartal Garden, Bhedaghat, Dhuandhar Falls, Marble Rocks Cable Car Tour and Rani Durgavati Museum. Students can interact with wildlife and experience adventure as part of the Kanha Tiger Reserve Tour. The student safety and well-being are guaranteed by the supply of bottled mineral water.
an insurance policy and the tour manager's assistance. The tour's entertainment, enjoyment and enthusiasm factor are increased by the addition of DJ parties. Student security is further enhanced by the free staff that is offered for every 20 students. Therefore, the tour proposal for the educational trip should be approved. अब देखिए जब इसको रिजेक्ट करेंगे तो हम लोग कैसे लिखेंगे, rejecting the proposal. A thorough analysis of the itinerary provided by the tour organizing vendor revealed that the tour proposal should be rejected. Even though there are lot of educational activities on the tour, we are worried about the pupil safety and wellness. The excursion involves a lengthy drive from Nagpur Junction to Jabalpur and back, taking close to 9 hours total. It also describes returning to the hotel late at night on the final day, after an early morning departure at 5:30 am to see the Kanha Tiger Reserve. Students' learning experiences may be hampered by physical tiredness brought on by long travel days and a busy timetable. Furthermore, a DJ party might not be appropriate for an informative tour. The trip operator has not disclosed information regarding the hotel's quality and not every student may find the quad sharing arrangement to be comfortable. Therefore, the tour proposal for the educational trip should be rejected. तो देखिए आप इसको अपोज में भी ऐसा लिखेंगे तो आपको पूरा का पूरा नंबर जरूर मिलेगा। अब सेक्शन डी लिटरेचर वाले पोर्शन पे आ चुके हैं जो कि 40 मार्क्स का है। इसमें क्वेश्चन नंबर 6 जो है ना वो एक्सट्रैक्ट के ऊपर बेस्ड है। दो एक्सट्रैक्ट हैं, इसमें से एक को हमको सॉल्व करना है और इसमें 5 मार्क्स हैं। ये जो एक्सट्रैक्ट है ना ये लिया गया है the making of a scientist से। इसको पढ़ते हैं और समझते हैं और इससे रिलेटेड क्वेश्चन कैसे सॉल्व करें उसको देखते हैं। The question he tried to answer was simple. What is the purpose of the 12 tiny gold spots on a monarch pupa? जिस क्वेश्चन का आंसर वो देना चाहता है वो बहुत सिंपल था। ये क्वेश्चन था कि जो 12 छोटे-छोटे गोल्ड स्पॉट्स थे मोनार्क पुपा में, उनका पर्पज क्या है। Everyone assumed the spots were just ornamental, Ebright said. Ebright ने कहा था कि सब लोग कल्पना कर रहे थे कि जो स्पॉट्स थे वो केवल दिखावे के लिए थे। But doctor Ughat didn't believe it. लेकिन जो डॉक्टर उघाट थे उनको इस बात पे भरोसा नहीं था। To answer the question, Ebright and another excellent science student first had to build a device that showed that the spots were producing a hormone necessary for the butterfly's full development. अब इसका आंसर पाने के लिए इबराइट और एक दूसरा जो साइंस का एक्सीलेंट स्टूडेंट था उनको सबसे पहले एक डिवाइस बनाना था जो दिखाए कि स्पॉट्स का जो काम है ना वो क्या था। तो उन्होंने फाइंड आउट किया कि स्पॉट्स जो थे वो एक हार्मोन को निकाल रहे थे जो कि बटरफ्लाई के पूरे डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी थे।
This project won Ebright first place in the county fair and entry into the International Science and Engineering Fair. इससे इब्राइट ने पहला प्लेस जीता था काउंटी फेयर में, जिसके कारण उसको इंटरनेशनल साइंस और इंजीनियरिंग फेयर में एंट्री मिला था। There he won third place for zoology, जहाँ पे उसको तीसरा स्थान मिला था जूलॉजी के लिए। He also got a chance to work during the summer at the entomology laboratory of the Walter Reed Army Institute of Research. इसके कारण से उसको काम करने का मौका मिला गर्मी के दिनों में जो इंटीमोलॉजी लेबोरेटरी है। इंटीमोलॉजी का मतलब होता है जहाँ पे कीड़े मकोड़े इंसेक्ट्स को पढ़ा जाता है, रिसर्च किया जा सकता है, Walter Reed Army Institute of Research में। अब इसके क्वेश्चंस को देखते हैं। इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, state any one inference about Doctor Ugart from the given context. तो देखिए, हमको डॉक्टर उघाट को लेकर एक इन्फरेंस यहाँ पे लिखना है, बताना है, नीचे में जो कॉन्टेस्ट दिया हुआ है उसको पढ़कर। Everyone assumed the spots were just ornamental, Ebright said. सब लोग एज्यूम कर रहे थे कि जो स्पॉट्स थे वो केवल दिखावे के लिए थे। But Doctor Ugart didn't believe it. लेकिन जो डॉक्टर उघाट थे उनको इस बात पे भरोसा नहीं था। तो देखिए, डॉक्टर उघाट जो थे ना, वो एक साइंटिस्ट थे, वो लोगों के मान्यताओं पे भरोसा नहीं करते थे, उनको साइंटिफिक एविडेंस चाहिए था। तो देखिए इसका आंसर हम लोग कैसे लिखेंगे। He refused to settle for conventional wisdom alone, कि जो परंपरागत बुद्धिमत्ता था उसी के अनुसार सेटल होने के लिए, मानने के लिए उन्होंने मना कर दिया था। अब इसका सेकंड क्वेश्चन देखिए, स्टेट ट्रू और फॉल्स। इसमें ट्रू फॉल्स हमको बताना है। None of the terms A to D below can be applied to the question what is the purpose of the twelve tiny gold spots on a monarch pupa. कि जो मोनार्क पुपा के ऊपर में बारह छोटे छोटे गोल्ड स्पॉट्स थे उसका पर्पज क्या है। इस क्वेश्चन के लिए यहाँ पे चार टर्म्स दिए हुए हैं, वो अप्लाई नहीं होंगे बोलता है। याद रखिएगा, नन ऑफ द टर्म्स। इसमें फर्स्ट टर्म ए है ए हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस क्या होता है? A proposed explanation for a phenomenon. एक फेनामेनन है उसका एक एक्सप्लेनेशन या व्याख्या जो है ना वो प्रपोज किया जाता है, उसको हाइपोथेसिस बोलते हैं। बी है एन एजम्पशन। एजम्पशन मतलब जिसको मान लिया जाए या कल्पना किया जाए कि ये सही है बिना किसी प्रूफ के। Something that is taken for granted or assumed to be true without proof. और सी है ए प्रीमाइस। प्रीमाइस क्या होता है कि ये proposition that forms the basis of an argument, कि एक प्रोपोजिशन होता है जिससे एक आर्गूमेंट का जो बेस है ना वो बनता है। और डी है ए थ्योरी।
थ्योरी क्या होता है कि a well substantiated explanation for a natural phenomenon, कोई प्राकृतिक घटना का एक अच्छा से व्याख्या करना। तो देखिए ये जो, ये जो सेंटेंस है ना, ये जो क्वेश्चन है वो केवल एक सेंटेंस है, एक क्वेश्चन है जिसको क्यूरी के कारण, जिज्ञासा के कारण जो इब्राइट है उसने इसको बोला है, ठीक है। इसी कारण से क्या होगा, न तो ये हाइपोथेसिस है कि ये कोई प्रपोज्ड एक्सप्लेनेशन नहीं है किसी फिनोमेनन का, तो ये भी इनकरेक्ट होगा। नहीं ये एक एजम्पशन है, कोई कल्पना है या कोई मान लिया गया ट्रूथ है, क्योंकि इसमें तो एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो एजम्पशन तो है ही नहीं है, तो इसका जो बी है ना ये भी नहीं होगा। और ना ही ये प्रीमाइस है कि किसी आर्गूमेंट का बेस को ये पैदा कर रहा है या खड़ा कर रहा है, ऐसा नहीं है, तो सी भी नहीं होगा। और डी देखिए ये कोई थ्योरी तो है ही नहीं, केवल एक क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसका डी भी नहीं होगा। इसी कारण से इसका आंसर क्या होगा, बिल्कुल ये ट्रू होगा, है ना, क्योंकि क्या बोलता है कि कोई भी टर्म्स जो है ना ए से डी तक इस क्वेश्चन के लिए अप्लाई नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है के लिए बिल्कुल ट्रू होगा। तो देखिए इसके आंसर में लिखेंगे ट्रू। रीजन क्या है कि this claim would not fall under the category of theory, hypothesis, assumption और premise. It merely states the query that Ebright was attempting to address, ठीक है, ये हम अच्छे से समझ चुके हैं। अब इसमें थर्ड नंबर क्वेश्चन है, Ebright's approach towards finding the purpose of the gold spots on a monarch pupa was highly effective. जो इब्राइट का अप्रोच था, जो पर्पज है गोल्ड स्पॉट्स का मोनार्क पुपा में, उसको पाने का, वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव था। Elaborate in about forty words with reference to the extract. इसको हमको फोर्टी वर्ड्स में बताना है जो एक्सट्रैक्ट में हमने समझा है उसके अनुसार। तो देखिए बच्चों, इस टाइप का क्वेश्चन के आंसर हम कैसे लिखें, उसका सबसे अच्छा तरीका है कि हम अच्छे से प्रैक्टिस करें। अब आप ध्यान से देखिए कि मैंने इसका आंसर कैसे लिखा है। आपको प्रैक्टिस करके ऐसे आंसर लिखने का आदत बनाना है, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन जो है ना आने वाले जो एग्जाम है उसमें हंड्रेड परसेंट बहुत ज़्यादा मात्रा में आएंगे। Ebright's method successfully discovered the reason behind gold spots on monarch pupas, refuting the belief that they were only decorative. तो जो इब्राइट का मेथड था उसने सफलतापूर्वक खोजा क्या कारण था गोल्ड स्पॉट का मोनार्क पुपास में, और जो परंपरागत विचार था इसको लेकर कि ये केवल डेकोरेटिव है, उसको इसने ख़त्म किया, उसका खंडन किया। He created a device that showed the spots release hormones necessary for butterfly development. उसने एक डिवाइस को बनाया जो बता रहा था ये जो स्पॉट्स थे वो एक हार्मोन निकाल रहे थे जो कि बटरफ्लाई के डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी थे। अब इसका फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, Which phrase would correctly substitute a chance in the given sentence from the extract. कौन सा ऐसा फ्रेज होगा जो कि अ चांस को सही ढंग से सब्सटीट्यूट करेगा, बदलेगा, नीचे दिए हुए सेंटेंस में जो कि एक्सट्रैक्ट से लिया गया है।
He also got a chance to work during the summer at the entomology laboratory of the Walter Reed Army Institute of Research. तो देखिए यहाँ पे ये चांस का मतलब है एक मौका, ठीक है, उसको एक मौका भी मिला गर्मी के दिनों में काम करने के लिए, ऐसा यहाँ पे हमको बोल रहा है ये सेंटेंस जो है। तो यहाँ पे चांस के जगह में हम लोग एन अपॉर्चुनिटी को यूज कर सकते हैं, जो कि एकदम करेक्टली सब्सटीट्यूट होगा अ चांस का। उसके बाद ये सेंटेंस कैसे बनेगा देखिए। He also got an opportunity to work during the summer at the entomology laboratory of the Walter Reed Army Institute of Research. तो देखिए जो सेंटेंस का मीनिंग है ना वो बिल्कुल चेंज नहीं हुआ, इसीलिए यहाँ पे अ चांस के जगह में क्या होगा, एन अपॉर्चुनिटी होगा। अब इसका आर वाला जो एक्सट्रैक्ट है ना वो द प्रपोजल से लिया गया है, इसको पढ़ते हैं। इसमें लोमोव बोल रहा है, it's cold, I am trembling all over, just as I had got an examination before me. The great thing is I must have my mind made up. If I give myself a time to think, to hesitate, to talk a lot, to look for an ideal or for real love, then I will never get married. तो देखिए ये जो है ना लोमोव बोल रहा है कि बहुत ठंड लग रहा है, मैं कांप रहा हूँ पूरे शरीर से, मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेरे सामने में एग्ज़ाम होने वाला है। सबसे अच्छा चीज़ ये है कि मेरे को अपना दिमाग को बना लेना चाहिए, मेरे को इस चीज़ को सोचना चाहिए कि अगर मैं हेजिटेट करूँगा, बहुत ज़्यादा सोचूंगा, बहुत ज़्यादा एक आदर्श और एक सच्चे प्यार की तलाश में रहूँगा, तो मेरा शादी कभी भी नहीं होगा। Brr, it's cold. Natalya Stepanova is an excellent housekeeper, not bad looking, well educated. अब वो अपने आप को समझा रहा है कि बहुत ज़्यादा ठंड है, नतालिया स्टेपनोवा जो है ना वो एक अच्छा घर संभालने वाली होगी, वो अच्छी दिखती है, अच्छी पढ़ी लिखी है। What more do I want, but I am getting a noise in my ears from excitement. इससे ज़्यादा मैं क्या चाह सकता हूँ, मेरे कान में एक आवाज़ हो रहा है एक्साइटमेंट के कारण। Drinks and it's impossible for me not to marry. और उसके बाद वो ड्रिंक करता है और सोच रहा है कि ये मेरे लिए शादी नहीं करना इम्पॉसिबल होगा। In the first place I am already thirty five, a critical age so to speak. और फर्स्ट प्लेस में अब वो सोच रहा है कि वो थर्टी फाइव का हो चुका है, जो कि ये क्रिटिकल एज है अगर बोला जाए तो। In the second place I ought to lead a quiet and regular life. और दूसरे प्लेस में उसको एक शांत और रेगुलर लाइफ जीना चाहिए। I suffer from palpitations, I am excitable and always getting awfully upset. At this very moment my lips are trembling and there is a twitch in my right eyebrow. अब देखिए वो जो है ना पल्पिटेशंस का शिकार है, उसे सफ़र करता है, वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेबल होता है और बहुत जल्दी अपसेट हो जाता है। अभी भी उसका जो होंठ है वो कांप रहा है और उसका जो राइट आईब्रो है वो फड़क रहा है। ट्विच माने होता है आईब्रो का या भौं का फड़कना।
अब इसके क्वेश्चंस को देखते हैं। फर्स्ट है which of the following is not a reason why Lomov thinks he must marry. इनमें से कौन सा एक रीजन नहीं है जिसके कारण लोमोव सोचता है कि उसको शादी करना चाहिए, इसमें नहीं है बोलता है ना। अब इसमें ऑप्शन ए में देखिए बोलता है कि he is already thirty five years old, ये तो एक रीज़न है जिसके कारण वो शादी करना चाहता है, तो not reason के लिए ये जो है ना फर्स्ट वाला ऑप्शन इनकरेक्ट होगा। बी है ही सफर्स फ्रॉम पेल्पिटेशंस, ये भी एक रीज़न है उसके शादी करने के लिए, तो not reason के लिए ये इनकरेक्ट होगा। सी देखिए he is excitable and easily upset, ये भी एक रीज़न है जिसके कारण वो शादी करना चाहता है, तो ये भी इसके लिए इनकरेक्ट होगा। लेकिन डी देखिए he is in love with Natalia, तो देखिए वो नतालिया के प्यार में नहीं है या उससे प्यार नहीं करता है, तो ये जो है ना वो रीज़न नहीं है जिसके कारण वो शादी करना चाहता है, तो not a reason के लिए यही करेक्ट होगा ऑप्शन डी कि he is in love with Natalia. अब इसका सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखिए, why is it fair to say that Lomov's tone when he says what more do I want is uncertain and questioning, answer in about forty words. इस चीज़ को कहना क्यों फेयर होगा कि लोमोव का जो टोन है जब वो कहता है कि इससे ज़्यादा मैं क्या चाह सकता हूँ, ये जो है ना अनसर्टेन है, माने अनिश्चित है और ये क्वेश्चनिंग टाइप का है। ऐसा ये लग रहा है जैसे कि वो कुछ और चाहता हो लेकिन उसको मिल नहीं रहा हो, इसीलिए वो अपने आप को सेटिस्फाइड करने के लिए बोल रहा है कि what more do I want, कि इससे ज़्यादा मैं क्या चाह सकता हूँ। अब देखिए इस टाइप के क्वेश्चन के आंसर को हम कैसे लिखें। Lomov's tone in what more do I want is uncertain and questioning as he tries to convince himself that Natalia Stepanova is a suitable match while also grappling with doubts and fears, suggesting he is reassurance but not entirely convinced. तो देखिए लोमोव का जो टोन है ना कि इससे ज़्यादा मैं क्या चाह सकता हूँ, ये अनसर्टेन है, क्वेश्चनिंग है, क्योंकि वो अपने आप को कन्विंस करना चाह रहा है, समझाना चाह रहा है कि जो नतालिया स्टेपनोवा है वो एक सही मैच है शादी के लिए उसके लिए, लेकिन इसके साथ ही उसके मन में बहुत सारे डाउट्स हैं, बहुत सारा डर है, जिसके कारण वो खुद को रीइंश्योर कर रहा है, लेकिन वो पूरी तरह से कन्विंस्ड जो है ना वो नहीं है। इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड है, read the following descriptions A to C and identify which one correctly corresponds to the extract. इसमें तीन डिस्क्रिप्शंस हैं ए टू सी, इसको हमको पढ़ना है और हमको पता करना है कि कौन सही ढंग से आइडेंटिफाई करता है एक्सट्रैक्ट के साथ में। ये बोलता है a debate is a formal discussion on a particular topic usually with two or more people presenting different view points and arguments. तो देखिए डिबेट क्या होता है, जिसको वाद विवाद भी बोलते हैं, कि एक फॉर्मल डिस्कशन होता है, दो लोग अपने सामने में बैठे होते हैं या दो से अधिक लोग बैठे होते हैं, किसी टॉपिक के ऊपर ये अलग-अलग व्यू पॉइंट्स और आर्गूमेंट को रखते हैं। बी है a soliloquy is a speech given by a character alone on stage which reveals their innermost thoughts and feelings to the audience. तो देखिए जो सोलोलिक्वी होता है वो एक स्पीच होता है जो कि करेक्टर अकेले स्टेज पे देता है, जिससे वो बताता है अपने अंदर के विचारों को और अपने भावनाओं को ऑडियंस को। और सी है an aside is a brief comment a remark made by a character directly to the audience which is not intended to be heard by other characters on stage. Aside क्या होता है, एक छोटा सा कमेंट होता है, रिमार्क होता है जो करेक्टर है ऑडियंस को डायरेक्टली देता है स्टेज से, और उसका उद्देश्य होता है कि जो बाकी करेक्टर्स हैं स्टेज में ना वो सुन पाएँ, केवल ऑडियंस जो है ना उसको सुने। तो देखिए ये जो एक्सट्रैक्ट में बोला गया है ना वो क्या है, वो एक सोलिलोक्वी है। इसका ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पे जो लोमो है वो स्टेज पे अकेले ही बड़बड़ा रहा है, बोल रहा है और अपने अंदर के विचारों को और भावनाओं को जो ऑडियंस है ना उसको बता रहा है, इसीलिए इसका ऑप्शन बी जो है ना वो करेक्ट होगा। अब इसका क्वेश्चन फोर देखिए, if an actor were to enact this extract what would he be required to focus on while modulating his voice. तो मान लीजिए कोई एक्टर जो है ना इस एक्सट्रैक्ट को एक्ट करे स्टेज पे, तो उसको किस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करना होगा जब वो वॉइस को मॉडुलेट करेगा, नकल करेगा। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा, through the modulation of his voice the actor would have to portray Lomo's anxiety and excitement. तो देखिए अपने वॉइस के मॉडुलेशन में एक्टर को जो है ना पोर्ट्रे करना होगा लोमो की जो एंजाइटी है और एक्साइटमेंट है उसको। देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन भी एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं जो कि पोएम से लिए गए हैं। इसमें भी दो एक्सट्रैक्ट है जिसमें से एक को हमको सॉल्व करना है और इसमें भी फाइव मार्क्स है। तो इसमें ए वाले एक्सट्रैक्ट को पढ़ते हैं। ये लिया गया है फायर एंड आइस से। But if it had to perish twice I think I know enough of hate to say that for destruction ice is also great and would suffice. कि अगर ये दुनिया को फिर से नष्ट होने का मौका मिलेगा तो मैं जानता हूँ कि इस दुनिया में इतना नफरत है कि डिस्ट्रक्शन के लिए आइस जो है ना वो भी पूरी तरह से महान है और पूरी तरह से सक्षम है। अब देखिए इसके क्वेश्चंस को हम लोग देखते हैं। फर्स्ट है fill the blank with one word. एक वर्ड से जो ब्लैंक है ना उसको फिल करना है। When the speaker says that ice could also bring about the end of the world, he refers to blank as the means for destruction. जब स्पीकर यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो बर्फ है वो भी दुनिया को ख़त्म करने के लिए सक्षम है, तो उनके कहने का मतलब यहाँ पे डिस्ट्रक्शन को लेकर क्या है। तो देखिए इसी में इसका आंसर दिया हुआ है। यहाँ पे बर्फ़ का मतलब है कि किसी चीज़ को होते हुए देख के भी ना देखना, चुपचाप खड़े रहना या उससे नफरत करते रहना। तो यहाँ पे हेट जो है ना ये जो है रीजन है जिसको स्पीकर बोल रहे हैं कि दुनिया जो है ना ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पे आइस का सीधा मतलब हेट्रेड से है। तो देखिए इसका आंसर हम लोग कैसे लिखेंगे। When the speaker says that ice could also bring about the end of the world, he refers to hatred as the means for destruction. तो यहाँ पे जो ब्लैंक है ना वहाँ पे हम लोग लिखेंगे हेट्रेड। इसमें सेकेंड क्वेश्चन है, what does the speaker's alignment with those who favour ice suggest. कि स्पीकर जो है ना क्यों उन लोगों के साथ में है जो बोलते हैं कि आइस जो है ना वो भी सफिशिएंट है और ग्रेट है दुनिया को ख़त्म करने के लिए। तो इसके आंसर में लिखेंगे the speaker support for ice suggest they have witnessed the detrimental effects of a lack of empathy and emotional connection. कि जो स्पीकर सपोर्ट कर रहे हैं कि आइस भी पर्याप्त है दुनिया को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि उन्होंने देखा हुआ है कि लोगों के अंदर में अब एम्पैथी नहीं है और किसी प्रकार का इमोशनल कनेक्शन नहीं है। हर चीज़ में लोगों के अंदर में जो घृणा है, नफरत है, वो हावी है। इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड है, which of the following best describes the speaker's attitude towards destruction caused by ice. तो यहाँ पे चार ऑप्शन में से कौन सबसे अच्छे से बता रहा है स्पीकर के एटीट्यूड को, जिसके कारण वो मानते हैं कि डिस्ट्रक्शन के लिए आइस भी सफिशिएंट है और ग्रेट है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे उन्होंने ग्रेट का यूज किया है, माने आइस को वो, वो काफ़ी रिस्पेक्ट दे रहे हैं, मान रहे हैं कि आइस माने जो हेट्रेड है वो भी काफ़ी महान है, जिसके कारण दुनिया जो है ना वो ख़त्म हो सकता है। तो इसके कारण से क्या होगा, इसका ऑप्शन है देखिए इनडिफरेंट, तो इनडिफरेंट तो नहीं होगा जैसे कि हम समझ चुके हैं। बी है फियरफुल, ये भी नहीं होगा। सी है डिसमिसिव, ये भी नहीं होगा, बल्कि इसका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन अगर आता है ना तो आपको फिर से एक्सट्रैक्ट को पढ़ना है और वहाँ से आंसर को आइडेंटिफाई करना है। इसके बाद देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर फोर है, comment on the poet's use of language in these lines. कि पोएट ने जो लैंग्वेज यूज किया है इन लाइनों में उसके ऊपर हमको कमेंट करना है। तो चलिए इसके आंसर को देखते हैं और समझते हैं। देखिए टू मार्क्स का है ना, तो एटलीस्ट फोर्टी वर्ड्स में आपको लिखना होगा। The poem emphasizes the inevitable nature of destruction by delivering a profound message about the destructive force of fire and ice using conversational language and simple direct language. देखिए ये जो पोएम है वो हमको बताता है जो इनएविटेबल नेचर है डिस्ट्रक्शन का, एक प्रोफाउंड मैसेज देता है डिस्ट्रक्टिव फोर्स के बारे में जो कि है फायर और आइस। लेकिन इनका जो लैंग्वेज है ना वो काफ़ी ज़्यादा बातचीत करने वाला लैंग्वेज है, कन्वर्सेशनल लैंग्वेज है, डायरेक्ट लैंग्वेज है। This strategy increases the message overall effect and makes it more approachable to a larger audience. ये जो स्ट्रेटेजी है, ये जो रणनीति है, वो मैसेज के महत्व को बढ़ा देता है और एक बहुत बड़े श्रोता लोग के पास या ऑडियंस के पास इसको पहुंचाता है।
अब इसके बी में फोक से लिया हुआ एक्सट्रैक्ट है, इसको पढ़ते हैं, समझते हैं और क्वेश्चंस को करते हैं। The fog comes on little cat feet. जो फॉग है, धुंध है, कोहरा है, वो छोटे बिल्ली के पैर के तरह चुपके से आता है। It sits looking over harbour and city on silent haunches and then moves on. और ये चुपचाप जो हार्बर है, बंदरगाह है, उसके ऊपर बैठता है और जो शहर है ना उसको देखते रहता है। कैसे? जैसे बिल्ली बैठते हैं अपने जो कुबड़ है उसके द्वारा, मतलब अपने पैर को नीचे करके चुपके से जो बिल्ली या बिल्ली के जो प्रजाति के जानवर होते हैं बैठते हैं, उस टाइप से जो फॉग है ना वो चुपचाप बैठकर देखते रहता है शहर को और चुपचाप चला जाता है। ठीक है, तो देखिए बहुत ही सिंपल पोएम है, इसमें कोई ज़्यादा जटिल पोइटिक डिवाइसेस नहीं है, नहीं राइमिंग स्कीम है। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in what way does the language used in this poem challenge traditional ideas of what poetry should be. किस तरह से जो लैंग्वेज, जो भाषा इस पोएम में यूज किया गया है वो परंपरागत जो पोइट्री है उसको चैलेंज करता है। तो देखिए जैसे कि मैं बता चुका हूँ कि इसमें जो लैंग्वेज है बहुत ही सिंपल है, इसमें ना ज़्यादा जटिल राइमिंग स्कीम है, ना बहुत ज़्यादा इसमें पोइटिक डिवाइसेस हैं जो बाकी पोएट लोग यूज करते हैं अपने पोएम्स में। ये बहुत ही सिंपल और सरल डे टू डे लाइफ में यूज होने वाले जो वर्ड्स हैं उनको यूज करके बहुत ही स्ट्रांग इमेज जो रीडर के मन में बनाता है। इसी कारण से ये जो है ना, जो ट्रेडिशनल पोइट्री है उससे अलग टाइप का पोइट्री है। अब देखिए इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखें। This poem employs straightforward language unlike traditional poetry that employs intricate rhyme systems and metaphors. ये जो पोएम है ना बहुत ही सीधे साधे लैंग्वेज में लिखा गया है, जबकि जो ट्रेडिशनल पोइट्री होते हैं उसमें बहुत ही जटिल राइम सिस्टम्स होते हैं, मेटाफॉर्स होते हैं। To evoke strong emotions in the reader by creating a clear image in their minds. और ये जो पोएम है वो जो स्ट्रांग इमोशंस है रीडर के मन में पैदा करने के लिए बहुत ही सिंपल लैंग्वेज को यूज कर रहा है, जिससे ये बहुत ही क्लियर इमेज रीडर के माइंड में क्रिएट कर पा रहा है। इसमें क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, what is the significance of the use of the word little to describe the fog in the poem and how does this word choice contribute to the overall mood and tone of the poem? Answer in about 40 words. तो देखिए यहाँ पे जो वर्ड यूज हुआ है लिटिल, इसका क्या महत्व है फॉग को डिस्क्राइब करने में इस पोएम में, और किस प्रकार से ये जो वर्ड है लिटिल वो कंट्रीब्यूट कर रहा है ओवरऑल मूड और टोन इस पोएम में। यहाँ पे जो वर्ड लिटिल है वो फॉग के सबटेल और क्वाइट नेचर को बता रहा है।
सबटल का मतलब होता है कि जटिल और क्वाइट मतलब होता है शांत, है ना। तो यहाँ पे फॉग जटिल भी है, उसका व्यवहार समझ में ना आने वाला है और शांत भी है। साथ ही साथ एक प्रकार का इनोसेंस और वनरेबिलिटी, माने नाजुकता और इनोसेंस को पैदा कर रहा है। और फॉग को यहाँ पे एक हार्मलेस क्रीचर के रूप में दिखा रहा है जो कि शहर में आया हुआ है, वो किसी को नुकसान नहीं पहुँचा रहा है। और जो मूड है और टोन है पोएम का, वो इस वर्ड के कारण बहुत ही पीसफुल हो गया है और इसमें एक मिस्ट्री का टच भी है। तो देखिए इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखें। The poem uses the word little to describe the fog, evoking a sense of innocence and vulnerability. This subtle and quiet nature combined with the innocence of the fog contributes to a calm, peaceful tone with a touch of mystery. तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से हमने 40 वर्ड्स में इसके आंसर को लिखा हुआ है। ऐसा ही प्रैक्टिस आपको करना है। इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड है, complete the sentence with the appropriate option. इसमें एक सेंटेंस दिया हुआ है, उसको सही ऑप्शन से कंप्लीट करना है। The lines from the poem tell us that the city is. ये जो लाइन हमने पोएम से पढ़े हैं वो हमको शहर के बारे में क्या बताता है। तो देखिए ये जो लाइन्स है ना जो हमने पढ़े हैं उसमें एक वर्ड है हार्बर। हार्बर माने होता है बंदरगाह। तो हार्बर कहाँ पे रहता है? जहाँ पे सी होगा, माने कोस्टल सिटी में ही हार्बर होगा, लैंड सिटी में तो होगा नहीं। इसीलिए ये जो शहर है ना एक कोस्टल शहर है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन है देखिए हिली, तो हिली तो होगा नहीं, पहाड़ी। बी है कोस्टल, बिल्कुल कोस्टल ही होगा। और इंडस्ट्रियल बोलता है तो इसमें हमको इंडस्ट्रियल होने के बारे में कुछ पता नहीं चल रहा है, तो इंडस्ट्रियल भी नहीं होगा। और डी है अंडर डेवलप्ड, ये बिना विकसित शहर के बारे में भी इसमें हमको कुछ पता नहीं चल रहा है। तो इसका ऑप्शन बी ही करेक्ट होगा। काफ़ी सिंपल सा आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर है identify the type of imagery used in the lines of the poem. तो जो पोएम हमने पढ़ा हुआ है इसमें किस टाइप का जो चित्र है हमारे दिमाग में बनता है। तो इसमें देखिए सबसे पहला चित्र तो बनता है एनिमल का, क्योंकि यहाँ पे केट जो कि एक एनिमल है उसको यूज किया गया है। दूसरा यहाँ पे हमारे दिमाग में विजुअल इमेजरी भी आता है, यानी एक प्रकार का चित्र बनने लगता है, जैसे कि केट है, हार्बर है, सिटी है, इन सब का, फॉग का। तो इसमें इन दोनों का यूज किया गया है। तो इसमें हम लिख सकते हैं इमेजनरी या एनिमल इमेजनरी। तो इसके आंसर में लिखेंगे विजुअल इमेजनरी। अब क्वेश्चन नंबर एट में हमको चार क्वेश्चन सॉल्व करना है, पाँच में से फोर्टी से फिफ्टी वर्ड्स का लिमिट है इसमें, और इसमें total four into three twelve marks हमको मिलेगा।
इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है, justify the opinion that the traditional baker and his bread play a significant role in the culture and social fabric of Goan society. Glimpses of India first से लिया गया है। इसमें हमको इस ओपिनियन को जस्टिफाई करना है कि जो परंपरागत बेकर हैं और उनके जो ब्रेड हैं वो जो गोवा का समाज है वहाँ के जो सोशल फैब्रिक और कल्चर हैं उसमें एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। देखिए बिल्कुल सही है, क्योंकि जब पुर्तगीज लोग गए थे तो उनके जाने के बाद भी जो उनका ब्रेड जो उन्होंने इंट्रोड्यूस किया था वो आज भी गोवन सोसाइटी का एक इंटीग्रल पार्ट है। और वहाँ पे जो पुराने फर्नेसेस हैं जो कि काफ़ी समय से चल रहे हैं वो आज भी एग्जिस्ट करते हैं। और जो बेकर्स का ब्रेड है वो फूड आइटम नहीं है बल्कि गोवन कल्चर का और क्यूजिन का एक इम्पोर्टेंट पार्ट है। ये जो है ना वहाँ पे एक इकोनॉमिक और सोशल स्टेटस भी है। जो वहाँ के ट्रेडिशनल बेकर हैं और उनके जो ब्रेड हैं वहाँ के लोकल कॉमर्स और इकोनॉमी में एक वाइटल रोल अदा करते हैं, क्योंकि ये घर घर जाते हैं और हर घर में ब्रेड पहुँचाते हैं, जिससे लोकल डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रेड बढ़ता है। वहाँ पे ब्रेड मेकिंग का ट्रेडिशन है जो कि जनरेशन से जनरेशन आते जा रहा है और जो फैमिली प्रोफेशन है वो आज भी उसी प्रकार से चल रहा है। ये जो बेकर्स हैं उनके जो फर्नेसेस हैं वो एक लिविंग कनेक्शन है गोवास कल्चर और कलिनरी हेरिटेज का, जो कि आज भी लोकल कम्युनिटी के द्वारा चेरिश किए जाते हैं और सेलिब्रेट किए जाते हैं। अब देखिए वर्ड लिमिट में इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखें। The traditional baker and his bread are integral to Goan society's cultural and social fabric. Bread is a staple in local cuisine and is consumed by people of all ages, faiths and social groups. It is not just a food item but also a symbol of social and economic status in Goan culture. Question number second है, how does Leslie Norris use vivid imagery and metaphorical language in A Tiger in the Zoo to effectively depict the confinement and oppression experienced by the captive tiger? तो देखिए जो कैप्टिव टाइगर है उसके ऊपर जो कन्फाइनमेंट और ऑपरेशन का प्रभाव है उसको अच्छे से दिखाने के लिए जो पोयम है a tiger in the zoo में उसके जो पोएट हैं लेस्ली नॉरिस वो किस प्रकार के विविड इमेजनरी और मेटाफोरिकल लैंग्वेज का यूज करते हैं। तो देखिए बहुत सारे ऐसे वर्ड्स और सेंटेंसेस का यूज करते हैं जिससे जो कन्फाइनमेंट है उसको अच्छे से बता सकें, जैसे कि vivid stripes, pets of a wavelet quiet, और अगर हम देखें तो quiet rage, ignoring visitors, sliding through long grass, Snarling around houses. He hears the last voice at night, the patrolling cars, and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. तो इस टाइप के जो सेंटेंसेस हैं, जो वर्ड्स हैं, उसको यूज करके जो कन्फाइनमेंट है और जो ऑपरेशन फील कर रहा है कैप्टिव टाइगर, उसको यहाँ पे जो पोयम है टाइगर इन द जू में यूज करते हैं। अब देखिए इसके आंसर को हम लोग 40 वर्ड्स के लिमिट में कैसे लिखें। Leslie Norris uses vivid imagery and metaphorical language in Tiger in the Zoo to effectively depict the confinement and oppression experienced by the captive tiger. The use of words like vivid stripes and pets of violet quiet highlights the tiger's physical beauty and grace while also exploring the psychological impact of captivity. तो देखिए जो tiger in the zoo poem है, इसमें वो बहुत सारे विविड इमेजरी और मेटाफोरिकल लैंग्वेज का यूज करते हैं, जिससे काफ़ी अच्छे से जो कन्फाइनमेंट है और जो ऑपरेशन है जो कि कैप्टिव टाइगर एक्सपीरियंस कर रहा है उसको बता सकें। उन्होंने वर्ड से यूज किया है यहाँ पे विविड स्ट्राइप्स और पेट्स ऑफ वेवलेट क्वाइट, ताकि वो हाईलाइट कर सकें कि जो टाइगर का फिजिकल ब्यूटी है और जो शान है वो कैसा है। साथ ही साथ कैप्टिविटी के कारण उसके शान पे उसके जो फिजिकल ब्यूटी हैं उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है और क्या साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट आ रहा है टाइगर को, वो यहाँ पे बता सकें। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, explain how the destruction of the devastation caused by the hail storm reflects the sadness within Lencho in a letter to God. तो देखिए इसमें हमको बताना है कि किस प्रकार से जो भयावह तबाही ओला पड़ने के कारण आया हुआ था लेंचो के खेत में, उससे लेंचो जो है ना काफ़ी ज़्यादा दुखी हो गया था। उसको हमको यहाँ पे बताना है। ये लिया गया है लेटर टू गॉड से। Refer to the given lines from the text. Text से जो लाइंस लिए गए हैं ना इसके अनुसार देखिए लाइंस हैं, not a leaf remained on the trees, एक भी पत्ता जो है ना पेड़ पे बचा हुआ नहीं था। The corn was totally destroyed, और जो कान का फसल था वो बिल्कुल बर्बाद हो गया था। The flowers were gone from the plants, और जो प्लांट्स हैं उससे जो फूल थे वो बिल्कुल चले गए थे। Lencho soul was filled with sadness, और लेंचो की जो आत्मा थी वो दुख से भर गई थी। देखिए यहाँ पे जो सेंटेंसेस हैं जैसे कि not a leaf remained on the trees, the corn was totally destroyed, the flowers were gone from the plants, ये सब जो सेंटेंसेस हैं ना वो लेंचो के ऊपर होने वाले प्रभाव को दिखा रहे हैं। ये जो कान का फसल था लेंचो के लिए बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि उसके जीवन का एकमात्र जरिया था। उसके तबाही के कारण उसके अंदर में काफ़ी ज़्यादा खालीपन आ गया था और वो काफ़ी ज़्यादा असंतोष हो गया था और बेताब हो गया था।
इस प्रकार का जो एम्प्टीनेस था और डिसोल्यूशन था वो दिखाने के लिए यहाँ पे इस प्रकार के पावरफुल वर्ड्स का और सेंटेंसेस का यूज किया गया है, ताकि लेंचोस के जो इनर स्टेट ऑफ माइंड है उसको बताया जा सके कि किस प्रकार का वो निराश और असंतोष की भावना को महसूस कर रहा था। अब देखिए इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखेंगे। The hailstorm's devastation symbolizes Lencho's sadness. With no leaves on trees and flowers gone from plants, this reflects his despair and disappointment, especially regarding his livelihood of corn. The landscape's emptiness and desolation serve as a powerful metaphor for his inner state, emphasizing his disappointment and hopelessness. तो देखिए उसी को हमने यहाँ पे आंसर में काफ़ी अच्छे से जमा के लिखा है। तो इसका प्रैक्टिस आपको बार-बार करना है, नहीं तो इस टाइप का आंसर आप नहीं लिख पाएंगे। इसमें क्वेश्चन नंबर 4 है, Kitty was a trusted friend to Annie, elaborate from the diary of Anne Frank. तो देखिए एने फ्रैंक के डायरी से इसको लिया गया है कि एने की जो सबसे ज़्यादा विश्वास पात्र सहेली थी वो किटी थी, और किटी एक डायरी थी। ठीक है, डायरी होने के कारण एने जो है ना खुल के उसमें कुछ भी लिख सकती थी, उसको वहाँ पे सिक्योरिटी था, प्राइवेसी था। अगर वो इंसान होती तो उसको बात पता चल जाता। चूँकि ये डायरी थी तो डायरी में लिखने से उसको इस प्रकार का कोई खतरा नहीं था। और जो वहाँ पे आइसोलेशन को फील कर रही थी, जो वहाँ पे कैप्टिविज्म में वो रहती थी, उससे बचने के लिए उसने डायरी को अपना फ्रेंड बना लिया था। और डायरी को फ्रेंड बनाने के कारण वो उसमें कुछ भी लिख सकती थी, जिसके कारण उसके मन में एक प्रकार का जो खालीपन था वो नहीं आता था, और अपने विचारों को और अपनी भावनाओं को बहुत ही फ्री होके बिना रिजेक्शन के डर से वो वहाँ पे एक्सप्रेस कर सकती थी। अब देखिए इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखेंगे। Kitty, Anne's trusted friend, provided her with a safe space to express her thoughts and feelings, serving as a therapy for loneliness and isolation. Although it could not respond, writing and personifying the diary gave Anne comfort, companionship, and a sense of privacy, allowing her to process emotions without fear of judgment. देखिए किटी जो थी वो एने की ट्रस्टेड फ्रेंड थी, जिसने उसको एक बहुत ही सुरक्षित जरिया प्रदान किया हुआ था अपने विचारों को और भावनाओं को व्यक्त करने का। एक प्रकार से इलाज थी कि जो लोनलीनेस और आइसोलेशन वहाँ पे वो महसूस करती थी, चूँकि ये रिस्पॉन्ड नहीं करती थी, इसके कारण इसमें लिखना और डायरी को पर्सनिफाई करना एने के लिए बहुत ज़्यादा कंफर्ट था और एक कंपेनियनशिप की भावना और सेंस ऑफ प्राइवेसी उसको वहाँ पे मिल रहा था, जिसके कारण बिना जजमेंट ऑफ फियर के वो अपनी भावनाओं को वहाँ पे लिख सकती थी, व्यक्त कर सकती थी।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, how does Odean Nash the tale of Custard the Dragon challenge the notion that individual should conform to societal expectations. देखिए इसमें पूछ रहा है कि किस प्रकार से ओडेन नाश ने the tale of Custard the Dragon में जो परंपरागत सोच है सामाजिक आशाओं का, उसको यहाँ पे चैलेंज किया हुआ है। तो देखिए सबसे पहले उसने चैलेंज किया है बिलिंडा के करेक्टर के रूप में। बिलिंडा एक लड़की है, लेकिन यहाँ पे उसको अ फुल ऑफ बियर्स के माध्यम से जो ओडेन नाश है उन्होंने मेस्कुलाइन दिखाने का कोशिश किया है। साथ ही साथ जो इंक ब्लिंक और मस्टर्ड हैं उसको यहाँ पे फियरलेस दिखाने का कोशिश किया गया है। ये बताया गया है कि वो जो हैं अपने आप को बहुत ज़्यादा बहादुर दिखाते हैं, केवल दिखाने के लिए ना, एक्चुअल में तो सबसे ज़्यादा बहादुर होता है जो हमारा कस्टर्ड है, ड्रैगन है वो। लेकिन कस्टर्ड द ड्रैगन जो है ना अपने आप को वो कमज़ोर दिखाते रहता है, हमेशा वो एक सेफ केज की तलाश में रहता है। देखिए जब पायरेट आता है तो जो असली लड़ाई लड़ता है वो जो है ना कस्टर्ड जो अपने आप को कावर्ड बताते रहता है वही लड़ता है, जबकि उस समय बिलिंडा और इंक ब्लिंक और मस्टर्ड जो है ना वो वहाँ से भाग जाते हैं। तो इस प्रकार से ओडेन नाश ने यहाँ पे बताया है कि जो दिखता है वो होता नहीं है, मतलब जो लोग बहादुरी दिखाते हैं वो लोग सही समय पे भाग जाते हैं और जो लोग हमको कमज़ोर लगते हैं वो सही समय में हमारे काम आते हैं। अब देखिए इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखें। By showing Belinda as a strong independent female character and Ink, Blink and Mustard as weaker, less daring male characters, Odean Nash Tale of Custard the Dragon subverts conventional expectations. तो यहाँ पे देखिए जो मेल करेक्टर्स हैं इंक, ब्लिंक और मस्टर्ड, उसको ओडेन नाश ने बिलिंडा जो कि एक फीमेल है उससे कमज़ोर दिखाया है। इस प्रकार से उन्होंने जो परंपरागत विचारधाराएं हैं उसको चुनौती दिया है। Coward Custard stands up for Belinda and her family, advocating that each person has special ability and should follow their passions at their own speed. तो यहाँ पे जो कावर्ड कस्टर्ड है ना वही बलिंडा और उसके परिवार को बचाता है, जिससे हमको पता चलता है कि हर आदमी में स्पेशल एबिलिटीज होते हैं और उसको बहुत ही धैर्यपूर्वक अपने स्पीड से उसको फॉलो करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन में थ्री क्वेश्चंस हैं, जिसमें से टू के आंसर्स को हमको देना है। वर्ड लिमिट फोर्टी से फिफ्टी का है। इसमें दो क्वेश्चन को सही सॉल्व करने पे सिक्स मार्क्स मिलेगा। इसमें का फर्स्ट क्वेश्चन है, the story a Triumph of Surgery is a powerful example of the importance of saying no, explain. ये जो स्टोरी हमने अच्छे से समझा है और पढ़ा है, अ ट्रम्प ऑफ सर्जरी एक अच्छा एग्जाम्पल है नहीं कहने के महत्व को बताने का। इसको हमको एक्सप्लेन करना है। तो देखिए इसमें जो मिसेज पंफरे होती हैं अपने प्यार के कारण अपने कुत्ते को खिलाते रहती हैं ट्रिकी को, जिसके कारण ट्रिकी जो है ना वो सॉसेज की तरह फूल जाता है, बहुत ज़्यादा ओवरवेट और अनहेल्दी हो जाता है।
और जो डॉक्टर हेरियट्स हैं उसके एडवाइस को इग्नोर करते हुए ट्रिकी के डाइट पे और एक्सरसाइज को मिसेज पंफरे जो है ना ध्यान नहीं देती हैं, वो नो नहीं कह पाती हैं, जिसके कारण टिकी जो है ना बहुत ही ज़्यादा बीमार पड़ गया था। तो ये जो स्टोरी है ना हमको बताता है कि सबसे अच्छा तरीका है कि हम नो कहें ताकि जो खतरा है उससे हम बच सकें। अब देखिए इसके आंसर को वर्ड लिमिट में हम लोग कैसे लिखेंगे। The story highlights the importance of saying no when making decisions that affect others health and wellbeing. ये जो स्टोरी है ना हाईलाइट करता है नहीं कहने के महत्व को जब हम डिसीजन लेते हैं जिससे दूसरों का जो हेल्थ है और वेलबींग है प्रभावित होता है। Mrs Pumphrey's indulgence in her dog Tricki leads to his obesity and unhealthy habits. Mrs Pumphrey का जो आसक्ति था अपने कुत्ते ट्रिकी को लेकर, उसी के कारण से ट्रिकी जो है ना मोटापे का और अनहेल्दी हैबिट्स का शिकार हो गया था। Despite Herriot's advice, Mrs Pumphrey fails to abstain from overfeeding, causing Tricki's illness. Doctor Herriot ने पहले से बता दिया था मिसेज पंफरे को कि आपको ट्रिकी को ज़्यादा नहीं खिलाना है, लेकिन वो उसको ना नहीं बोल पाती थी, जिसके कारण ट्रिकी जो है ना गंभीर रूप से बीमार हो गया था। इसमें क्वेश्चन नंबर सेकेंड है, how does education play a transformative role in Bholi's life. Bholi से लिया गया क्वेश्चन है कि किस प्रकार से जो एजुकेशन है उसने भोली के जीवन को बदल दिया। तो देखिए एजुकेशन के कारण भोली के अंदर में काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस पैदा हुआ, जिसके कारण वो चुनौती दे पाई ये जो पेट्रियार्कल सोसाइटी है उसको। एजुकेशन के कारण ही वो अपने पैर पे खड़े होने का संकल्प ले पाई और उसने एक ऐसे शादी से मना कर दिया जो गलत हो रहा था, केवल और केवल इसलिए वो शादी हो रहा था ताकि उसको उसके घर से निकाला जा सके। तो एजुकेशन ने उसके अंदर में जो जेंडर इक्वलिटी है उससे लड़ने का ताकत पैदा किया और इस प्रकार से पूरे पूरे कम्युनिटी या समाज के लिए वो एक आदर्श बन पाई। अब देखिए इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखेंगे। Bholi's education significantly impacts her life by boosting her self esteem, enabling her to challenge social norms, breaking free from patriarchal chains and resisting oppression. She becomes an agent of change in her community, embodying the transformative power of knowledge in challenging and changing social norms. तो देखिए जो भोली का एजुकेशन है ना उसने काफ़ी ज़्यादा प्रभाव डाला उसके जीवन को, क्योंकि उसका सेल्फ एस्टीम जो अंदर का कॉन्फिडेंस था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा, जिस कारण वो परंपरागत और जो सामाजिक परंपराएं थीं उनको चैलेंज कर पाई, जो परंपरागत पितृत्वात्मक सत्ता है उसको तोड़ पाई। उसने जो उसके ऊपर दबाव था उसका विरोध किया, जिसके कारण वो पूरे समाज में एक परिवर्तन का वाहक बन पाई। और इन सब का रीज़न था कि उसके अंदर में अब एजुकेशन और नॉलेज आ चुका था, जिसने उसको ताकत दिया चैलेंज करने का जो सामाजिक परंपराएं हैं उन सब का।
इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड है, the various elements of Robert Arthur's writing style work together to create a sense of tension, uncertainty and suspense, well suited to the mystery and suspense genre of the story The Midnight Visitor. Comment with reference to any one element. तो देखिए जो बहुत सारे एलिमेंट यूज किए हुए हैं रॉबर्ट आर्थर्स ने अपने राइटिंग स्टाइल में, उससे सेंस ऑफ टेंशन, अनसर्टेनिटी और सस्पेंस पैदा होता है, जो कि ये जो मिस्ट्री राइटिंग किए हुए हैं और जो सस्पेंस जेनर है अपनी स्टोरी में, जो कि है मिडनाइट विजिटर, इसके लिए बहुत ज़्यादा सूट करता है। तो इनमें से एक को लेकर हमको यहाँ पे कमेंट करना है 40 से 50 वर्ड्स के लिमिट में। तो देखिए जो रॉबर्ट आर्थर्स हैं ना, वो छोटे-छोटे सेंटेंसेस को यूज करते हैं जिससे टेंशन पैदा होता है और इसको बहुत ही स्किलफुली करते हैं। ये जो सेंटेंसेस होते हैं ना, काफ़ी पंची सेंटेंसेस होते हैं जो कि अर्जेंसी और फीलिंग्स को योग करते हैं और ऐसा लगता है कि कुछ ना कुछ होने वाला है। अनप्रिडिक्टेबल नेचर होता है इन सेंटेंसेस का, जिससे मोमेंटम बिल्ड होता है और जो रीडर है ना, हमेशा वो एंगेज रहते हैं। इनका जो डायलॉग है कन्वर्सेशन का, खासकर आसेबल और मैक्स के बीच में, वो आधा सत्य और मिस्टिफिकेशन से भरा हुआ होता है, जिसके कारण एक सेंस ऑफ एम्बिग्यूटी पैदा होता है, जो कि स्टोरी के सेंस ऑफ मिस्ट्री को हाईलाइट करता है। यहाँ पे रीडर जो है ना, हमेशा वंडर करते रहता है कि जो मैक्स का ट्रूथ है वो कैसा है, उसका इंटेंशन कैसा है, जिससे एक अनसर्टेनिटी और टेंशन पूरा स्टोरी में बना रहता है। ये बहुत अच्छे से इस स्टोरी के पेस को और प्लाट को डेवलप करते हैं, जिसके कारण एक सेंस ऑफ सस्पेंस जो है ना बना रहता है और जो रीडर है वो इसमें बंधा रहता है लास्ट तक, क्योंकि लास्ट तक रीडर को गेस करना पड़ता है कि इसका एंड जो है ना वो क्या होगा। अब देखिए इन्हीं सबको इसके आंसर में हम लोग को कैसे लिखना है। The author uses writing style to create tension, uncertainty and suspense in a mystery and suspense genre. तो देखिए जो ऑथर है ना, यहाँ पे जो राइटिंग स्टाइल को यूज कर रहे हैं, उनका उद्देश्य है टेंशन को क्रिएट करना, अनसर्टेनिटी को बढ़ाना और एक प्रकार का सस्पेंस इन मिस्ट्री और सस्पेंस जेनर को पैदा करना। Short punchy sentences build momentum where dialogue between Ausable and Max creates ambiguity and mystery. छोटे छोटे जो पंची सेंटेंसेस होते हैं मोमेंटम को बनाते हैं और जो डायलॉग है आसेबल और मैक्स के बीच का, वो एक प्रकार के रहस्य को पैदा करता है। Pacing and plot development build tension, gradually revealing new information and plot twist to keep the reader guessing and on edge. यहाँ पे देखिए जो पेसिंग और प्लॉट डेवलपमेंट है उससे टेंशन पैदा होता है, जिसके कारण जो रीडर है ना वो हमेशा नए नए इन्फॉर्मेशन की तलाश में रहता है और लास्ट तक वो गेस करते रहता है कि क्या ट्विस्ट आएगा और इसका एंड कैसा होगा। क्वेश्चन नंबर 10 में दो क्वेश्चंस हैं जिसमें से एक को सॉल्व करना है। वर्ड लिमिट 100 से 120 वर्ड्स का है और जो इसमें नंबर मिलेगा आपको 6 मिलेगा अगर आप सही ढंग से इसको लिख पाते हैं तो। मतलब ये काफ़ी ज़्यादा नंबर वाले क्वेश्चंस हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। इसमें का फर्स्ट क्वेश्चन है कि you have been asked to present an evaluation of the approaches of the mothers of both the baby seagull and Amanda towards helping their children. यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि आप एक इवोल्यूशन को प्रेजेंट करें, जो अप्रोच था, तरीका था दोनों मदर्स का, द बेबी सीगुल के मदर का और अमेंडा के मदर का, अपने बच्चों को हेल्प करने को लेकर। Write this presentation draft including your insights in about 120 words comparing the approaches of both parents. तो यहाँ पे देखिए जो प्रेजेंटेशन ड्राफ्ट है उसको अपने इनसाइट्स को, मतलब आप क्या सोचते हैं दोनों के अप्रोच को लेकर, इसको शामिल करते हुए भी लिखना है 120 वर्ड्स में, और इसमें आपको कंपेयर करना है दोनों पेरेंट्स के अप्रोच को, ठीक है। You may begin this way, आपको ऐसा लिखना है। One acknowledges that both parents, Amanda's mother and the baby seagull's mother, both however, ये जो सेंटेंस है ना आपके आंसर में शामिल होना चाहिए। ये जो रेफरेंस लिया गया है अमेंडा से और हिज फर्स्ट फ्लाइट से। तो देखिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जो बेबी सीगुल की मदर थी वो किस प्रकार से अप्रोच करती थी अपने बच्चे को हेल्प करने का। तो देखिए वो कैसा करती थी कि वो चाहती थी कि उसका बच्चा जो है ना ज़िंदगी में नए स्किल को सीखे और अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकले। इसके लिए वो इनकरेज की कि सबसे पहले उसको भूख से तड़पवाई और उसके बाद फ़िश का उसको लालच दी। तो ये जो फ़िश का रिवार्ड था ना उसने उसको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकालने में मदद किया और एक प्रकार का रीइंफोर्समेंट स्ट्रेटेजी का काम किया जो कि पॉजिटिव डायरेक्शन में था। लेकिन ये जो मदर का अप्रोच था ना उसके काफ़ी सारी कमजोरियां भी थीं कि इस प्रकार से कॉन्स्टेंटली अपने बेबी सीगुल को फ्लाई के लिए पुश करना, उसको डेंजर में डालना था और उसके फिजिकल वेलबींग को रिस्क में डालना था। और वो इस चीज़ को एक्नॉलेज करने में असफल रही कि वो काफ़ी ज़्यादा डर रहा था और काफ़ी ज़्यादा चिंता या शंका में था। उसको समझा के या दूसरे तरीके से भी उसको इंस्पायर किया जा सकता था। तो इस प्रकार से उसने उसको काफ़ी ज़्यादा चिंता में और डर में डाल दिया था। ये भी हो सकता था कि उड़ नहीं पाता और डर के मारे वो नीचे गिर के मर जाता। वहीं अमेंडा की जो माँ है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है और काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करती है अमेंडा के बिहेवियर को। वो बार बार नेक करती रहती है, डांटते रहती है उसको कि किस प्रकार के बिहेवियर अमेंडा को करना चाहिए, उससे वो क्या चाहती है। तो इसके कारण क्या होता है कि अमेंडा जो है ना इस दुनिया को छोड़कर टेंशन और एंजाइटी के कारण दूसरी दुनिया में चली जाती है, वो कल्पना लोक में चली जाती है और काफ़ी ज़्यादा उसको बुरा लगता है। इससे अमेंडा का जो डेवलपमेंट है वो काफ़ी ज़्यादा हैम्पर होगा और वो रियलिटी से बाहर चली जाएगी और किसी भी प्रकार का सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है ना उसके अंदर में डेवलप नहीं हो पाएगा। इससे हमको क्या पता चलता है कि अमेंडा की जो माँ है वो एक अच्छे तरीके से उसको नहीं समझा पा रही है और उसके सेल्फ इस्टीम और मेंटल हेल्थ पे एक नेगेटिव इम्पैक्ट आ रहा है। अब देखिए इन दोनों को कंपेयर करके हमको इसके आंसर को लिखना है। अब आप ध्यान से देखिएगा कि इस टाइप के क्वेश्चन के आंसर को हम लोग कैसे लिखें। One acknowledges that both parents, Amanda's mother and the baby seagull's mother, both love their children and want them to grow them up and succeed in life. कि देखिए जो क्वेश्चन में दिया हुआ है ना उसको यहाँ पे हमने लिखा हुआ है। उसके आगे लिखेंगे कि however their approaches towards helping their children are very different.
Baby seagull's mother encouraged him to learn flying skills, offering fish scraps as a reward, but this approach put him in danger and potentially causing stress. तो देखिए दोनों मदर का जो अप्रोच था ना वो अलग अलग था। जो बेबी सीगुल की मदर थी उसको इनकरेज कर रही थी फ्लाइंग स्किल से सिखाने के लिए कि उसको फिश का स्क्रैप जो है ना रिवार्ड में दे रही थी, लेकिन ये जो अप्रोच था जो कि हम समझ चुके हैं उसको डेंजर में डाल रहा था और उसके मन में स्ट्रेस को पैदा कर रहा था। Amanda's mother's strict and critical approach to correcting her behaviour creates anxiety. और जो एमेंडा की माता थी उनका जो स्ट्रिक्ट और क्रिटिकल अप्रोच था उसके व्यवहार को बदलने के लिए उसके अंदर में शंका पैदा कर रहा था, leading to feelings of imaginary worlds, जिसके कारण वो एक काल्पनिक लोक में चली जाती थी। Instead of focusing on Amanda's strengths, she highlights her weaknesses, negatively impacting her self esteem and mental health. तो देखिए उसको क्या करना था कि अमंडा के स्ट्रेंथ के ऊपर फोकस करना था, इसके बजाय उसके कमजोरियों को फोकस करती थी, जिसके कारण उसका जो आत्मविश्वास था और मानसिक स्वास्थ्य था वो काफ़ी गहराई से प्रभावित हो रहा था। Both mothers have good intentions to improve their children's lives, but their methods may be ineffective. दोनों की दोनों जो माताएं थीं उनका जो इंटेंशंस था काफ़ी अच्छा था, वो चाहती थी कि उनका बच्चों का व्यवहार जो है ना और जीवन जो है इम्प्रूव हो, लेकिन दोनों का तरीका जो था ना इनइफेक्टिव था। Seagull's mother could benefit from emotional sensitivity, Amanda's mothers could focus on strengths. और जो सीगुल की मदर थी उसको काफ़ी ज़्यादा फोकस करना था इमोशनल सेंसिटिविटी के लाभ के ऊपर, जबकि जो अमेंडा की माता थी उनको फोकस करना था उसके स्ट्रेंथ्स के ऊपर। तो देखिए इस टाइप का आंसर लिखने का प्रैक्टिस आपको करना है, क्योंकि आने वाला QUESTION PAPER में ना इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे ही, ये मान के चलिए। क्वेश्चन 10 का बी है, you have been chosen to address a student gathering from the neighbourhood schools to speak on the resilience of human spirit required to transcend discrimination. तो देखिए आपको चुना गया है बगल के स्कूल में भाषण देने के लिए, और जो टॉपिक है वो ये है कि जो डिस्क्रिमिनेशन है, भेदभाव है, उसके विरुद्ध में जो लड़ाई है या जो संघर्ष है उसके लिए जिस प्रकार का मानवीय भाव चाहिए, जिस प्रकार का रेजिलियंस ऑफ ह्यूमन स्पिरिट चाहिए, इस टॉपिक के ऊपर आपको यहाँ पे स्पीच देना है। Prepare the speech draft in not more than 120 words with reference to the commonality of themes in Nelson Mandela Long Walk to Freedom and the Trees by Adrienne Rich. और आपको जो स्पीच का ड्राफ्ट है उसको 120 वर्ड्स में बनाना है और रेफरेंस लेना है कि जो समानताएं हैं नेल्सन मंडेला का जो लिटरेचर है यहाँ पे जो हमने पढ़ा हुआ है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम और एड्रिन रिच का जो पोयम है द ट्रीज, इनके में जो कॉमन बातें हैं उनको ध्यान में रखते हुए हमको इसका स्पीच जो है ना तैयार करना है। ठीक है, तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है कि जो टॉपिक हैं और जो चैप्टर हैं उनको आप ध्यान में बिल्कुल रखिए। टॉपिक वाइज चैप्टर का समरी आपको होना चाहिए। ये तो पूरा चैप्टर के लिए पूछ रहा है, हो सकता है अंदर से जैसे कि हम लोग आगे कर चुके हैं एक्सट्रैक्टिव बेस्ड टाइप का क्वेश्चन इसमें पूछा जाए। तो इंपॉर्टेंट है कि समरी आपके दिमाग में हो, अदरवाइज क्या होगा कि आप इस टाइप का क्वेश्चन का आंसर नहीं कर पाएंगे। ठीक है, इसमें जो क्वेश्चन है ना उसमें बोलता है कि you may begin this way, आपको ऐसा इसका आंसर लिखना है कि good morning everyone, today I would like to discuss two pieces of literature that offer a powerful insight into the resilience of the human spirit required to transcend discrimination. और इसको कंक्लूड करना है you may end this way कि to conclude I would like to say that, उसके बाद थैंक यू। ठीक है, ये तो जो सेंटेंस दिया हुआ है उसको आंसर में लिखना ही है, लेकिन इसमें हम लोग लिखेंगे क्या? तो देखिए जो नेल्सन मंडेला का लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम है उसमें हमको पता चलता है कि किस प्रकार से नेल्सन मंडेला ने अपने पूरे जीवन में जो डिस्क्रिमिनेशन झेला और उसके विरुद्ध में जो उन्होंने संघर्ष किया और जो तपस्या उन्होंने किया और उसके लिए अब जेल में भी रहे, पूरा का पूरा अट्ठाईस साल वो जेल में गुजारे। तो उनका उद्देश्य क्या था कि वो चाहते थे कि जो जेंडर, रेस और क्लास इनके कारण डिस्क्रिमिनेशन होता है उसको ख़त्म किया जाए। उसी प्रकार से द ट्रीज में एंड्री रिच ने जो लिखा है उसके दो मीनिंग हैं, याद रखिएगा। एक सीधा साधा मीनिंग है कि वो बताती हैं कि पेड़ जो है ना किस प्रकार से जंगल में फिर से जाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, जो इंसानों ने पेड़ों के साथ दुर्व्यवहार किया है उसके बाद भी जो ट्रीज हैं वो लगातार अपने आप को आगे बढ़ाते रहती हैं और वो चाहती हैं कि एक बार फिर से जंगल में जाके अपने आप को स्थापित कर लें। ठीक है, इसी कारण से ट्रीज को हमको काफ़ी ज़्यादा रिकग्नाइज करना चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए उनके इस स्ट्रगल के लिए। लेकिन इसका एक मेटामॉर्फिकल मीनिंग भी है, एक दूसरा मीनिंग भी है ट्रीज का कि ये महिलाओं को बताते हैं कि महिलाएं किस प्रकार से जो भेदभाव है उसके लिए संघर्ष कर रहे हैं और जो रीच हैं वो कंपेयर करती हैं जो ग्रोथ ऑफ ट्रीज है उसको महिलाओं के ग्रोथ से, और किस प्रकार से महिलाएं ट्रीज की तरह ही ये जो पूरा संसार है, ये जो पूरा दुनिया है, ज़माना है, उसमें अपने आप को इस्टेब्लिश कर रहे हैं, मानो कि वो अपने आप को फ्री कर रही हों एक प्रकार के जो ऑपरेशन है और डिस्क्रिमिनेशन है उसके चैन से, और अपने बेटर फ्यूचर के लिए आगे वो बढ़ रही हैं। तो देखिए इन चीज़ों को शामिल करके इसका आंसर हमको कैसे लिखना है, चलिए ध्यान से इसको देखिए। Good morning everyone, today I would like to discuss two pieces of literature that offer a powerful insight into the resilience of the human spirit required to transcend discrimination. Mandela's excerpt and rich poem both addresses discrimination, gender and class divides.
Mandela's journey towards freedom, including prison, emphasizes breaking physical and mental chains. Rich poem highlight the importance of activism and advocacy for protecting trees and nature. Both pieces highlight the resilience of the human spirit and the resilience of nature despite adversity, inspiring others to fight against discrimination and promote equality. To conclude, I would like to say that the literature emphasizes the importance of transcending discrimination and striving for equality, highlighting the strength of the human spirit and the need to stand up for our beliefs. Thank you. तो देखिए इसमें हमने क्या लिखा हुआ है कि जो मंडेला का और जो रिच का, इन दोनों का जो राइटिंग है उसमें एक ही चीज़ को एड्रेस किया गया है, वो है कि किस प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन फेस करना पड़ता है जेंडर और क्लास डिवाइड को लेकर। ठीक है, मंडेला का जो जर्नी है, जैसे हम समझ चुके हैं कि वो प्रिजन में थे और उन्होंने जो अपने आप को मुक्त करने का बात किया वो फिजिकल और मेंटल चेन से मुक्त करने का बात किया। उसी प्रकार से रिच का पोएम हाईलाइट करता है कि कैसे हम ट्रीज को बचाएं और नेचर को बचाएं। दोनों ही जो राइटिंग है, दोनों ही जो पीसेस हैं, वो एक प्रकार के उस ह्यूमन स्पिरिट को दिखाते हैं जो रेजिलियंस को बताता है। और ये जो रेजिलियंस है वो इंसानों के नेचर में होता है, क्योंकि कितने भी प्रकार का एडवर्सिटी हो उसके बाद भी डिस्क्रिमिनेशन के विरुद्ध में जो ट्रीज हैं और इसमें जो इंसान हैं या महिलाएं हैं वो संघर्ष कर रही हैं और इक्वलिटी को आगे बढ़ा रही हैं। और लास्ट में इसको समराइज करके इसके कंक्लूजन में हमको लिखना है कि ये दोनों लिटरेचर जो है ना वो एक प्रकार के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस को बताती हैं ट्रांसेंड डिस्क्रिमिनेशन को लेकर और इक्वलिटी को इस्टेब्लिश करने का कोशिश करती हैं। साथ ही साथ ये ह्यूमन स्पिरिट की स्ट्रेंथ को भी यहाँ पे बताती हैं और ये बताती हैं कि किस प्रकार से हमको अपनी मान्यताओं के लिए खड़ा रहना चाहिए। तो बिल्कुल इसी प्रकार का आंसर लिखने का प्रैक्टिस आपको करना है, तभी जाके आपको इसमें सिक्स मार्क्स मिलेगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन में भी दो क्वेश्चंस हैं, एक को हमको सॉल्व करना है। वर्ड लिमिट में इसमें सेम है हंड्रेड टू हंड्रेड ट्वेंटी वर्ड्स और इसमें भी छः नंबर हैं, इसलिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका ए वाला क्वेश्चन है कि imagine the Mister Loisel from the Necklace by Guy de Maupassant writes a diary entry exploring the theme of class and social status and the nature of social mobility in the context of his own experience. Write this diary entry as Mister Loisel in about 120 words. देखिए जो हमने अच्छे से समझा हुआ है द नेकलेस में कि जो मैडम लॉयसेल होती हैं वो क्लर्क लोगों के परिवार में रहती हैं, उनके हस्बैंड एक क्लर्क होते हैं, उनके पापा भी क्लर्क रहते हैं, लेकिन वो हमेशा जीवन भर बड़े बड़े ख्वाब देखती हैं और उन बड़े ख्वाबों को पूरा करने के लिए वो कुछ भी करने को तैयार रहती हैं। और इस चक्कर में क्या होता है कि अपने सहेली से वो जो है एक नेकलेस उधार में लेती हैं और नेकलेस जो है ना खो जाता है, उसके कारण उनका पूरा जीवन जो है काफ़ी ज़्यादा कष्ट में आ जाता है। तो इससे हमको पता चलता है कि किस प्रकार से समाज में लोग दिखावा करते हैं और दिखावा के लिए किसी भी हद तक चले जाते हैं। और ये जो अपवर्ड मोबिलिटी है ये कई बार हमको एक ट्रैप की तरह फंसाता है और कई बार हमारा जो खुशी है और वेलबींग है ये अपवर्ड मोबिलिटी के चक्कर में, दिखावे के चक्कर में चला जाता है। इन्हीं सबको इस डायरी एंट्री में हमको, जैसे कि डायरी एंट्री होता है उस फॉर्मेट में करना है। तो चलिए देखिए किस प्रकार से हम इसको डायरी एंट्री के फॉर्म में लिखें। अब यहाँ पे जो आंसर है उसको हमको डायरी एंट्री के फॉर्मेट में लिखना है। लेफ्ट हैंड में डायरी एंट्री में सबसे पहले डेट रहता है। यहाँ पे मैंने डेट लिखा है 8 जनवरी 2024 और उसके बाद डेट डालते हैं, फिर टाइम डालते हैं, मंडे 9:30 पी एम। फिर dear diary, the previous few years have been difficult for both my wife Matilda and me. Thoughts of the larger societal problems that have contributed to our situation come to me when I consider our experience. It's clear to me now that our society is structured in a way that makes upward mobility difficult, with the rich getting richer and the rest struggling to make ends meet. Social status is determined by wealth rather than character, leading many people, including Matilda, to pursue material possessions. We both learned a harsh lesson from losing the borrowed necklace. It served as a reminder that pursuing upward mobility can be a trap that causes people to forfeit their happiness and general well-being in order to fulfill an impossible dream. Mister Loisel. देखिए इसी प्रकार से आपको काफ़ी स्ट्रक्चर्ड वे में लिखना है ताकि पूरा का पूरा आंसर जो है ना वो कंप्लीट हो जाए और फुल मार्क्स आपको मिले। अब इसका लास्ट क्वेश्चन जो है 11 का बी, उसको देखते हैं और समझते हैं कि इसके आंसर को हम लोग कैसे लिखें। A character arc is the transformation or development of a character throughout a story and refers to the changes a character undergoes as a result of their experiences, challenges and interactions with other characters. तो देखिए करेक्टर आर्क क्या होता है, एक प्रकार का डेवलपमेंट ऑफ अ करेक्टर है जो कि पूरी स्टोरी में चलता है और ये करेक्टर में चेंज लाता है। जैसे जैसे वो करेक्टर जो है कई प्रकार के एक्सपीरियंस को गेन करता है, चैलेंज को फेस करता है और बाकी करेक्टर के साथ में इंटरेक्शन करता है। In the light of the above information, trace the character arc of the thief in Ruskin Bond's The Thief's Story in about 120 words. तो देखिए ऊपर में जो इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है ना उसके अनुसार हमको ये करेक्टर आर्क का बनाना है उस चोर का, है ना। चोर यहाँ पे कौन है, जो अनिल के साथ में रहता है। याद रखिएगा इसमें चोर का नाम हरी सिंह दिया हुआ है, जो कि वो नाम भी एक्चुअल में उसका नहीं रहता, वो एक माना हुआ नाम है। तो अनिल के साथ में जो हरी सिंह है ना, उसके करेक्टर आर्क को 120 वर्ड्स में जो स्टोरी हमने अच्छे से समझा हुआ है द थीफ स्टोरी से हमको लिखना है। तो देखिए हमने क्या समझा है कि सबसे पहले जब हरी सिंह अनिल के पास आता है तो वो मौके की तलाश में रहता है और वो कोशिश करता है कि कैसे वो हरी सिंह जो है ना वो अनिल को लूटे। ठीक है, तो धीरे-धीरे क्या होता है, अनिल जो है हरी सिंह के विश्वास में आने लगता है और जब भी उसको मौका मिलता है वो अनिल के पैसे को चुराता है, जैसे कि बाज़ार वाजार जाने पे जो पैसा बचता है, इस प्रकार से वो चलते रहता है। लेकिन जो अनिल उसको प्यार देता है, उसके ऊपर जो भरोसा दिखाता है, तो जो लास्ट में वो पैसा उसका चोरी करके जाते रहता है और रेलवे स्टेशन तक पहुंच जाता है और रेल में चढ़ने ही वाला रहता है, लेकिन उसका आत्मा जो है ना ऐसा करने से उसको मना कर देता है और वापस आके वो अनिल के पास उसी पैसे को रख देता है, जिससे इसका करेक्टर जो है ना पूरी तरह से चेंज हो जाता है। जो पहले चोरी करने को अपने जीवन को उद्देश्य बनाया हुआ था, अब वो चीज़ पूरी तरह से वो भूल जाता है और उसके अंदर में एक प्रकार का मॉरल जो है ना, मॉरल कॉन्शियसनेस डेवलप हो जाता है। तो इन्हीं चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो कि हमने इस स्टोरी में समझा है, इसके आंसर को हमको लिखना है। The story follows a thief who transforms from a career criminal to a person who learns to trust and works hard for a living. तो देखिए ये जो स्टोरी है ना, एक ऐसे चोर को फॉलो करता है जो एक क्रिमिनल था पहले और बाद में कठिन मेहनत करने वाला व्यक्ति बन जाता है। Initially the thief is focused on staying ahead of the law and is initially attracted to Anil who teaches him cooking, writing and reading. तो शुरू में एक ऐसा चोर रहता है जो हमेशा कानून से आगे रहता है और आखिरकार वो अनिल की तरफ अट्रैक्ट होता है, जो उसको कुकिंग, राइटिंग और रीडिंग सिखाता है। As the story progresses, the thief develops a friendship with Anil who teaches him how to cook, write and read. धीरे धीरे जैसे स्टोरी बढ़ता है तो जो थीफ है ना वो अनिल का दोस्त बन जाता है, जो उसको सिखाता है कुक करना, राइट करना और रीड करना। The climax occurs when the thief resist temptation to steal money from Anil, considering the consequences of his actions. तो देखिए अनिल के व्यवहार से प्रभावित होकर आखिरकार क्या होता है, चोर जो है ना वो चोरी के पैसे को स्वीकार करने से मना कर देता है, उसका आत्मा जाग जाता है। Although he has not completely abandoned his criminal ways, his hesitation to escape with the stolen money demonstrates his development of a moral conscience. तो देखिए वो पूरी तरह से तो चोरी करना बंद नहीं कर देता है, क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को बंद नहीं कर देता है, लेकिन आखिरकार जो अनिल के पैसे को चोरी करके वो जाते रहता है तो उसका आत्मा जो है ना जाग जाता है, उसका नैतिकता जाग जाता है और उसके अंदर में हेजिटेशन आ जाता है। तो देखिए इसी प्रकार से आंसर आपको लिखना है, तभी आपको पूरा नंबर मिलेगा। आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लगा होगा। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you for watching.